Dear students welcome back आज है Strength of Materials का सेशन नंबर थ्री जिसमें हम कवर करेंगे शियर फोर्स डायग्राम और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ये सारे हम डिस्कस करते हैं बीम के रिगार्डिंग तो पहले आपको पता होना चाहिए कि बीम क्या होता है। ऐसा स्ट्रक्चरल कंपोनेंट जिस पर लोडिंग है वो ट्रांसवर्स आ रही है, वो बीम होगा। जैसे कि कोई बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन किया हुआ है, उसमें जो हॉरिजॉन्टल मेंबर है जिस पर स्लैब अपना लोड ट्रांसफ़र कर रही है, वो बीम है, उसमें लोडिंग जो लग रही है वो ट्रांसवर्स है, एक्सिस के परपेंडिकुलर है। अब लोडिंग कौन कौन सी टाइप की हो सकती है? लोडिंग पॉइंट लोड हो सकता है, जिसको इस तरीके से हम एक एरो से डिनोट करते हैं कि एक पिन पॉइंटेड जगह पे सिर्फ़ एक ही जगह पे लोड लग रहा है, जो कि पॉसिबल होता नहीं है फिजिकली और डिजायरेबल भी नहीं है। किसी एक पॉइंट पे लोड लगेगा तो पहली बात तो वो सेफ़ नहीं है उस बिल्डिंग के लिए, उस कंस्ट्रक्शन के लिए। और दूसरी बात, कोई भी लोड होगा तो वैसे पिन पॉइंटेड नहीं लगेगा, वो थोड़े एरिया पे हो सकता है डिस्ट्रीब्यूटेड हो, ज़्यादा एरिया पे डिस्ट्रीब्यूटेड हो, बट कुछ तो उसका एरिया होगा जिस पर वो डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। नेक्स्ट आता है यूनिफॉर्मली वेरिंग और यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, कि लोड है वो कुछ एरिया पे डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब वो डिस्ट्रीब्यूटेड दो तरीके से हो सकता है कि जो भी लेंथ है, जो भी एरिया है जिस पे लोड लग रहा है, उस पर वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो, इंटेंसिटी सेम हो थ्रू आउट। अगर इस तरीके से होगा तो हम उसको इस ऐसे डिनोट करेंगे कि ये जो डब्ल्यू इंटेंसिटी है ये थ्रू आउट सेम रहेगी। दूसरा होता है कि यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड, जिसमें लोड है वो वेरी करेगा। जैसे जैसे यहाँ पर आप लोग डायग्राम में देख पा रहे हो कि यहाँ पर इंटेंसिटी W1 है, यहाँ पर W2 है, यहाँ पर इंटेंसिटी ज़ीरो है, यहाँ पर W है, तो वेरी कर रहा है लोडिंग और यूनिफॉर्मली वेरी कर रहा है। इसका जो ये स्लोप है ये सेम है, ये इस तरीके से है कि कांस्टेंट रेट से बढ़ रहा है, तो ये होगा यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड। इसको ट्रायंगुलर लोड भी बोला जाता है, ट्रायंगुलर ट्रायंगुलर डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, क्योंकि अगर ये इस तरीके से है कि एक पॉइंट पर इंटेंसिटी ज़ीरो है, दूसरे पे कुछ डब्लू है, तो ये ट्रायंगुलर के जैसा दिखेगी लोडिंग। अब काफी जगह पे हमें मोमेंट निकालना होता है, तो मोमेंट निकालने के लिए हम force multiply by perpendicular distance करेंगे। तो पॉइंट लोड के लिए तो हमें पता है कि इस पॉइंट पर लोड लग रहा है, तो हम उससे डिस्टेंस निकाल लेंगे, डिस्टेंस लेंगे और उससे मल्टीप्लाई कर देंगे मोमेंट निकालने के लिए। लेकिन अगर डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है तो हम क्या करें? तो सबसे पहले तो हमें टोटल लोड निकालना होगा डिस्ट्रीब्यूटेड लोड में, जो कि इक्वल होगा जो लोडिंग डायग्राम है उसके एरिया के। जैसे कि मैं यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड की बात करूं तो ये जो एरिया है ये इक्वल होगा लोडिंग के। ये इंटेंसिटी अगर W है और ये लेंथ अगर L है तो टोटल लोडिंग हो जाएगी W into L. दूसरा है कि यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड है। यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड में क्या होता है, लोड इंटेंसिटी है वो लीनियरली वेरी करता है। तो अगर इस टाइप की ट्रायंगुलर लोडिंग है तो टोटल लोड आएगा इस ट्रायंगुलर लोडिंग डायग्राम का एरिया, तो ये इक्वल होगा one by two into L into W. ये टोटल लोड आ गया। अब मोमेंट अगर निकालना होता है तो हमें डिस्टेंस चाहिए होती है, तो यहाँ पर जो एरिया बन रहा है लोडिंग डायग्राम का उसका सेंट्रोइड होगा, उससे हम डिस्टेंस लेंगे। जैसे इसकी अगर बात करें तो ये रेक्टेंगुलर है तो मिड पॉइंट पर ही सेंटर आ जाएगा। यहाँ से एल बाई टू डिस्टेंस पर सेंट्रोइड आ जाएगा इस एरिया का। सेंट्रोइड क्या है, वो पॉइंट जिसके अबाउट एरिया है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो। ट्रायंगुलर की अगर बात करें तो ट्रायंगुलर का सेंट्रोइड होगा यहाँ से एल बाई थ्री डिस्टेंस पे। इधर से अगर हमें मेजर करना है तो यहाँ से टू एल बाई थ्री आएगा। अब सपोर्ट्स किस किस टाइप के हो सकते हैं? बीम जैसे आपकी है तो आपने रखी हुई है उसको दो जगह पे, पे दोनों एंड्स पे हो, हो सकता है सपोर्ट हो या फिर ज्यादा जगह भी हो सकता है। तो अगर दो जगह पे सपोर्ट है तो किस किस टाइप का सपोर्ट हो सकता है? रोलर सपोर्ट हो सकता है, हिंज सपोर्ट हो सकता है, फिक्स्ड सपोर्ट हो सकता है। हिंज सपोर्ट क्या होगा, काफी जगह आपने डोर वगैरह में देखा होगा, या जैसे ये स्पेक्स है तो इसमें ये जो है यहाँ पर ये हिंज सपोर्टेड है, यहाँ पर ये हिंज है, इसके अबाउट ये ऐसे रोटेट हो सकता है। अगर मैं इसमें कोई मोमेंट लगाती हूँ तो ये रोटेट हो रहा है, बट इसका वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल ट्रांसलेशन नहीं होगा। मैं यहाँ से फोर्स लगा रही हूँ, ऐसे प्रेस कर रही हूँ इसको, ये नीचे नहीं जा रहा है। हॉरिजॉन्टली प्रेस कर रही हूँ, इधर मूव नहीं हो रहा है। तो हिंज सपोर्टेड हुआ कि रोटेशन अलाउड है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल मूवमेंट अलाउड नहीं है। सेकंड आता है रोलर सपोर्ट, जो कि हिंज के जैसा ही है बट यहाँ पे रोलर लगा दिए हैं। यहाँ पर रोलर लगाने के कारण अब क्या होगा, अगर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लोड लगाएँगे तो ये आगे खिसक जाएगा, मूव कर जाएगा। तीसरा होता है फिक्स्ड सपोर्ट, जिसमें कि ना रोटेशन अलाउड है और ना ही उसमें कोई वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल मूवमेंट अलाउड है। जैसे कि इसको मैं यहाँ से हिंज की जगह हटा के एक रिजिड जॉइंट दे दूं कि ये ऐसे रोटेट ना हो पाए, तो वो जो सपोर्ट कंडीशन होगी वो फिक्स्ड सपोर्ट कंडीशन होगी। तो तीन टाइप के सपोर्ट हो गए, इनको हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, इस तरीके से ट्रायंगल है और नीचे ऐसे ऐसे लाइन बनी हुई है तो ये हिंज सपोर्ट है। ट्रायंगल है और नीचे ऐसे गोले गोले से बने हैं, मतलब ये रोलर सपोर्ट है। ये नीचे ऐसे गोले गोले हम बनाते हैं, ये रोलर को रिप्रेजेंट करने के लिए होते हैं। और फिक्स सपोर्ट को हम इस तरीके से दिखाते हैं कि ये जो है ये ऐसे ऐसे फिक्स्ड किया हुआ है।
नेक्स्ट आता है कि किस किस टाइप के बीम हो सकते हैं, किस किस टाइप के सपोर्ट की बीम हो सकती है, क्योंकि क्वेश्चंस में आपसे पूछा जाएगा कि ये एक सिंपली सपोर्टेड बीम है, इसमें अगर इस तरीके से लोडिंग है तो कैसा बेंडिंग मोमेंट डायग्राम होगा, कैसा शियर फोर्स डायग्राम होगा, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। अब सबसे कॉमन जो सबसे फ्रिक्वेंटली आता है वो है simply supported beam. Simply supported beam में एक साइड तो इसका हिंज है और दूसरी साइड से रोलर है। तो अब इसमें क्या होगा, टोटल रिएक्शंस कितने आएँगे। अब इसमें अगर इस तरीके से हॉरिजॉन्टल लोडिंग लगेगी तो हॉरिजॉन्टल लोडिंग में तो कोई सपोर्ट रिएक्शन नहीं आएगा, वर्टिकल लोडिंग में रिएक्शन आएगा और रोटेशन में भी कोई रिएक्शन कोई रेजिस्टेंस नहीं आएगा। तो एक तो रोलर सपोर्ट हो गया, दूसरा हिंज सपोर्ट हो गया। नेक्स्ट होता है कैंटिलीवर बीम। इनके एग्जाम में आजकल ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं कि कैंटिलीवर बीम है तो कैसे सपोर्ट होगा। पहले तो न्यूमेरिकल्स ही आते थे, अब मैंने काफी एग्जाम्स में देखे हैं कि सिंपली सपोर्टेड बीम है तो कैसा सपोर्ट होगा, ऐसे बेसिक क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं। तो कैंटिलीवर का एक एंड फिक्स्ड है, दूसरा एंड फ्री है। SFD BMD का क्वेश्चन हो तो कैंटिलीवर का सबसे ज्यादा इजी पड़ता है, क्योंकि आप अगर इधर की साइड से चलोगे तो आपको कुछ रिएक्शन वगैरह कुछ निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। फिर आता है प्रोप्ड बीम। ये कैंटिलीवर बीम था, इसमें नीचे हमने ऐसा कोई सपोर्ट लगा दिया तो इसको हम बोलेंगे प्रोप्ड बीम। फिर आती है ओवरहैंग बीम। जैसे कि सिंपली सपोर्टेड बीम थी मेरी, इसको मैंने लेंथ को आगे और एक्सटेंड कर दिया तो अब ये हो जाएगी ओवरहैंग बीम, कि ओवरहैंग है इसमें कुछ पोर्शन है वो। नेक्स्ट आता है फिक्स्ड बीम। फिक्स्ड बीम वो है जिसके दोनों सपोर्ट्स हैं वो फिक्स्ड हैं, और कंटिन्यूअस बीम ऐसी बीम है जो कि दो से ज्यादा जगह पे सपोर्टेड है, जैसे कि ये यहाँ पर सपोर्टेड है, यहाँ पर है और यहाँ पर है, तो ये कंटिन्यूअस बीम होगी जो दो से ज्यादा सपोर्ट्स पे एक्सटेंड कर रही है। अब आते हैं स्टैटिकली इनडिटर्मिनेंट और डिटर्मिनेंट बीम। जो हमने सिंपली सपोर्टेड बीम का देखा अभी पीछे एग्जांपल, उसमें ये हिंज सपोर्ट था और यहाँ पर रोलर सपोर्ट था। अब कितने नंबर ऑफ रिएक्शंस आएँगे किसी डायरेक्शन में, अगर मैं कुछ को मूवमेंट दे रही हूँ, रोटेशन दे रही हूँ, तो वहाँ पर अगर वो मूव कर जाता है, कोई रेजिस्ट नहीं करता है, तो वहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं आता है। जैसे कि ये हिंज है, अब यहाँ पर मैं इसको इस तरीके से कोई मोमेंट लगा रही हूँ तो ये रोटेट कर रहा है, तो कोई रिएक्शन नहीं आ रही है इसकी रोटेशन के लिए, कोई रेजिस्टिंग मोमेंट नहीं आ रहा है। तो रोलर सपोर्ट क्या होगा, हॉरिजॉन्टल के तो कोई रिएक्शन देगा नहीं, और वर्टिकल के लिए मुझे एक रिएक्शन मिलेगा। हिंज सपोर्ट की बात करेंगे तो ये हॉरिजॉन्टल में भी रिएक्शन देगा, स्लाइड नहीं करेगा, और वर्टिकल में भी रिएक्शन देगा, बट मोमेंट में कोई रिएक्शन नहीं देगा क्योंकि ये रेजिस्ट नहीं करता, मोमेंट को अलाउ करता है। जहाँ पर भी कोई मोमेंट ऐसा हो रहा है जिसको रेजिस्ट कर रहा है कोई सपोर्ट, तो उसका रिएक्शन आता है फिर। तो यहाँ पर दो रिएक्शन हो गए, एक हॉरिजॉन्टल का एक वर्टिकल का। अब तीन मेरे पास अननोन है यहाँ पर, और आपने स्कूल टाइम में ये तो पढ़ा ही होगा कि एक्स वाई की दो आपके पास इक्वेशन है तो आप दो अननोन्स को फाइंड आउट कर सकते थे। बेसिक मैथ्स में आपके टेंथ तक में एक इक्वेशन सबने सोल्व की होती हैं कि इस तरीके से कोई इक्वेशन है, दूसरी इक्वेशन ऐसी है और आपको एक्स और वाई निकालने हैं। अब इसमें अगर दो अननोन है तो कम से कम दो इक्वेशन आपको चाहिए, अगर तीन अननोन है तो तीन इक्वेशन चाहिए। तो ये बेसिक रूल है मैथमेटिक्स का कि जितने अननोन है उतने नंबर ऑफ इक्वेशंस हमें चाहिए उन अननोन्स को फाइंड आउट करने के लिए। अब मेरे पास हर एक स्ट्रक्चर में इन जनरल तीन इक्वेशन होंगी। तीन क्या क्या इक्वेशन होंगी कि स्ट्रक्चर में जो सिग्मा एच है वो जीरो होगा, सिग्मा we zero होगा और सिग्मा एम जीरो होगा। तो तीन इक्वेशन है मेरे पास, इक्विलिब्रियम की इक्वेशन है ये कि पूरा स्ट्रक्चर अगर स्टेबल है तो उसमें जो भी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस लग रहे हैं उस स्ट्रक्चर पर उन सब का रिजल्टेंट जीरो है, वर्टिकल फोर्सेस का भी रिजल्टेंट जीरो है, क्योंकि अगर वो जीरो नहीं होता तो उस डायरेक्शन में मोमेंट मोमेंट हो जाता फिर, जो कि हो नहीं रहा है, स्ट्रक्चर है वो स्टेबल है। तो एक होगी sigma M is equal to zero. तीन मेरे पास इक्वेशंस है, तीन मेरे पास अननोन है, तो मैं तीनों अननोन्स को फाइंड आउट कर सकती हूँ। तो ये हो गई डिटर्मिनेंट बीम। एक सिंपली सपोर्टेड बीम है वो डिटर्मिनेंट बीम है। उसी तरीके से अगर मैं फिक्स्ड बीम की बात करूं, इस तरीके से कोई फिक्स्ड बीम है, इसमें तीन रिएक्शंस मुझे यहाँ मिलेंगी, ना ये हॉरिजॉन्टल मूवमेंट अलाउ कर रहा है, ना वर्टिकल मूवमेंट अलाउ कर रहा है, ना कोई रोटेशन अलाउ कर रहा है। तो तीन यहाँ पर इक्वेशन एक सपोर्ट में तीन अननोन होंगे और तीन ही अननोन यहाँ पे होंगे। एक वर्टिकल रिएक्शन आर वी, अगर इसको ए बोलते हैं हम इस सपोर्ट को, तो कौन कौन से अननोन होंगे, R A V vertical, R A H horizontal और एम ए, ये तीन अननोन होंगे हर एक फिक्स सपोर्ट पे। इक्वेशन मेरे पास अभी भी तीन ही है, छह मेरे पास अननोन हो गए। तो ये स्ट्रक्चर है डिटर्मिनेंट नहीं है। इसको सॉल्व करने के लिए सिंपल हम इक्विलिब्रियम की इक्वेशन से सॉल्व नहीं कर सकते, हमें कुछ और एडवांस मेथड यूज करने पड़ते हैं इसके लिए। तो ये हो गया डिटर्मिनेंट और इनडिटर्मिनेंट बीम। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो बीम स्ट्रक्चर दिया है ये डिटर्मिनेंट है या इनडिटर्मिनेंट है। एक और अगर हम एग्जांपल लेंगे अगर, तो जैसे कि ये कैंटिलीवर है, इसमें क्या होगा, इक्वेशन तो अभी भी तीन ही है, स्टेबल है स्ट्रक्चर, तो sigma V, sigma H, sigma M zero है, तो तीन मेरे पास इक्वेशंस है। रिएक्शंस कितने होंगे, एक फिक्स्ड सपोर्ट है, कितने रिएक्शन देगा, एक दो तीन, तीन रिएक्शंस हैं, तीन इक्विलिब्रियम की कंडीशंस है, तो मैं फाइंड आउट कर सकती हूँ, मतलब कैंटिलीवर बीम है वो डिटर्मिनेंट बीम का एग्जांपल है।
नेक्स्ट आता है हमारा टॉपिक शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। तो सबसे पहले तो हम समझते हैं कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों हम इनको कैलकुलेट करते हैं। बेसिकली होता क्या है, कहीं पर भी लोडिंग आ रही है उसके कारण इंटरनल स्ट्रेसेस डेवलप होंगे। वो इंटरनल स्ट्रेसेस नॉर्मल स्ट्रेस जैसे कंप्रेसिव और टेंसाइल भी हो सकते हैं, शियर भी हो सकता है। पिछले वाले सेशन में हमने देखा कि कैसे कंबाइंडली भी ये सारे एक्ट कर सकते हैं। ये स्ट्रेसेस हैं, इंटरनल स्ट्रेसेस हैं कि बाहर से लोडिंग लगा रहे हैं हम कुछ, तो उसके कारण अंदर उनके इंटरनल स्ट्रेसेस डेवलप हो रहे हैं। इंटरनल स्ट्रेसेस मुझे निकालने के लिए मुझे इंटरनल फोर्स चाहिए, किसी सेक्शन पर इंटरनल फोर्स कितना लग रहा है। तो ये इंटरनल फोर्स जो वर्टिकल डायरेक्शन में लग रहा है वो शियर फोर्स है। जैसे कि ये एक बीम है मेरे पास, सिंपली सपोर्टेड बीम है, आर ए और आर बी दो लोडिंग है इसमें, W one, W two, W three, sorry R A और आर बी दो रिएक्शन है, W one, W two, W three तीन लोडिंग यहाँ पर लग रही है। मैंने एक्स एक्स डैश जो सेक्शन है वहां पर कैलकुलेट करना है कि शियर फोर्स कितना लग रहा है टोटल। तो मैंने यहाँ से कट कर दिया, मैं यहाँ से कट करके इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगी। तो इस पर कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं, इस पर आर ए लग रहा है, इस पर डब्ल्यू वन लग रहा है और एक इंटरनल फोर्स लग रहा होगा। जो इधर वाला, अगर मैं इसको टू बोलूं, बीम का पार्ट इधर वाले को वन बोलूं, तो टू वाला जो पोर्शन है वो वन वाले पे लगा रहा होगा, क्योंकि तभी ये इक्विलिब्रियम में रहेंगे। आर वन और डब्ल्यू, आर ए और डब्ल्यू वन सेम तो है नहीं, तो जो डिफरेंस है उसको कौन मैनेज कर रहा है, उसको इंटरनल फोर्सेस मैनेज कर रहे हैं। और मैं कट करके अगर देखूंगी तो यहाँ पर मैं उसको शो कर सकती हूँ कि एफ है वो जो इंटरनल फोर्स लग रहा है वो है। तो ये जो इंटरनल फोर्स है ये होता है शियर फोर्स। जो भी वर्टिकल फोर्स आइदर साइड में आ रहा है वो शियर फोर्स होगा। अब आइदर साइड में आ रहा है वो इक्वल ही क्यों होंगे? सेम चीज मैंने जो फर्स्ट के लिए किया वो सेकंड वाले के अगर करूं, सेकंड वाले पोर्शन के लिए, तो इसमें आर भी लग रहा है, डब्ल्यू थ्री लग रहा है, डब्ल्यू टू लग रहा है, और इन तीनों के अलावा एक जो फोर्स है इंटरनल वो लग रहा होगा। जो फर्स्ट वाला है वो सेकंड वाले पे लगा रहा होगा। वो अगर इस तरीके से है एफ, तो अब मैं इसका इक्विलिब्रियम देख के निकाल सकती हूँ कि एफ है उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा। और मैं इन दोनों को कंबाइंड करूं तो यहाँ पर जो है वो रिजल्टेंट फोर्स जीरो होना चाहिए। तो इनको कंबाइंड अगर करूंगी तो एफ जो यहाँ पर आ रहा है वही यहाँ पर होना चाहिए, तभी एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल करेंगे और इक्विलिब्रियम में रहेंगे। तो एक चीज हमें समझ आती है कि कहीं से भी मैं कट करूं, एक तो उसके लेफ्ट हैंड साइड में फोर्स ले लूं या राइट हैंड साइड में ले लूं, दोनों इक्वल होंगे और वही उनमें इंटरनल जो शियर फोर्स आ रहा है वो होगा।
अब ये इक्वल क्यों होंगे, ऐसा क्या होता है? ये काम होता है रिएक्शंस का। ये रिएक्शंस का मैग्नीट्यूड इस तरीके से होता है कि ये किसी भी एक पर्टिकुलर सेक्शन पे right hand side left hand side में जो फोर्सेज आ रहे हैं उनको इक्वेट करते हैं, क्योंकि लोडिंग तो हमने अपने हिसाब से कुछ भी लगा दी, बट ये जो रिएक्शंस आते हैं ये इस तरीके से आते हैं कि किसी भी सेक्शन पे लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में जो शियर फोर्स है वो इक्वल हो, और वो होना भी चाहिए, क्योंकि यहाँ वाला ये जो पोर्शन है जहाँ से मैंने कट लगाया है वहां पर फोर्स है वो इक्वल होना चाहिए। वन जो टू पे फोर्स लगा रहा है, टू वो ही वन पे लगा रहा है। अब नेक्स्ट है बेंडिंग मोमेंट। ये फोर्सेस जैसे आ रहे हैं वैसे ही कोई सेक्शन में कट करूं मैं तो उस पे मोमेंट जो लग रहे हैं उसके कारण इंटरनल रेजिस्टिंग बेंडिंग मोमेंट आ रहा होगा। बेंडिंग मोमेंट क्या होता है कि जो हम मोमेंट लगाते हैं उसको रेजिस्ट करने के लिए जो इंटरनल मोमेंट जनरेट हो रहा है वो है, और सेम जैसे शियर फोर्स दोनों साइड में सेम होगा वैसे ही बेंडिंग मोमेंट भी दोनों साइड में सेम होगा। अब शियर फोर्स डायग्राम क्या है, हर एक सेक्शन पे शियर फोर्स की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है। इसको मैं लेंथ के साथ में एक ग्राफ के जैसे अगर प्लॉट करूं तो वो शियर फोर्स डायग्राम होता है। जैसे ये एक स्ट्रेट लाइन है, ये मेरी x is equal to zero है, ये x is equal to L है, मतलब L length की मेरी बीम है। इसमें शियर फोर्स मान लिया थ्रू आउट कांस्टेंट है, तो ऐसा इसका SFD बन जाएगा कि पूरी लेंथ में शियर फोर्स जो है वो कांस्टेंट है। सेम इसी तरीके से लेंथ के साथ में मैं ग्राफ अगर बेंडिंग मोमेंट का प्लॉट करूं तो उसको हम बोलेंगे bending moment diagram, graphical representation होगा ये बेंडिंग मोमेंट का। अब हमने समझा कि शियर फोर्स अगर हमें निकालना है तो हम एक सेक्शन कट करेंगे जहां पर हमें शियर फोर्स निकालना है, उसके लेफ्ट फेस में या फिर लेफ्ट हैंड साइड में या राइट हैंड साइड में जो भी वर्टिकल फोर्सेज आ रहे हैं उनका अल्जेब्रिकली सम करेंगे और वो शियर फोर्स के इक्वल होगा। बट हम साइन कन्वेंशन क्या लेंगे, हमने ये नहीं डिस्कस किया है। तो अब हम बात करते हैं साइन कन्वेंशन की, कौन से शियर फोर्स को पॉजिटिव लेंगे, कौन से को नेगेटिव लेंगे। तो ये डिसाइड करता है कि शियर फोर्स है वो कैसे रोटेट कर रहा है उस सेक्शन के अबाउट बीम को। जैसे कि यहाँ पर मुझे इस सेक्शन एक्स एक्स डैश पर शियर फोर्स निकालना है तो मैंने यहाँ पर एक सेक्शन लूंगी। ये सेक्शन जहाँ बीम को कट कर रहा है, जैसे ये जो है यहाँ पर मैंने एक पिन लगा दिया है, एक पिन से जॉइंट कर दिया है और बाकी सपोर्ट्स वगैरह पे ए बी पी मैंने फ्री कर दिया है बीम को। अब मैं अगर देखूं कि डब्ल्यू थ्री जो लोडिंग लग रही है इसके कारण ये कैसे घूमेगा, अगर ये क्लॉकवाइज घूमेगा तो पॉजिटिव होगा डब्ल्यू थ्री का शियर फोर्स, और अगर एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा तो नेगेटिव होगा। अब इसके अबाउट मैं देख रही हूँ डब्ल्यू थ्री ऐसे लग रहा है, ये इसको कैसे घुमाएगा, ये इसको कुछ इस तरीके से ले जाएगा घुमा के।
ऐसे घुमाएगा, यहाँ से ये लोडिंग लगेगी। तो अब W3 के कारण शियर फोर्स आएगा वो पॉजिटिव होगा। अगर मैं आरबी की बात करूँ तो आरबी कैसे घुमाएगा, आरबी है ये कुछ इसको इस, इस तरीके से ले जाएगा अगर रोटेट करता है आरबी तो, क्योंकि यहाँ से घुमाएगा ऊपर उठाएगा तो ये ऐसे ऊपर उठ जाएगा, यहाँ से नीचे आ जाएगा। आप I hope visualise कर पा रहे हो इसको थ्री डी में। तो आरबी के कारण जो बेंडिंग मोमेंट, जो शीयर फोर्स आएगा वो नेगेटिव होगा। W2 के कारण सेम आएगा नेगेटिव, क्योंकि ये इधर लग रहा है तो ये एंटी क्लॉकवाइज घुमाएगा। W3 के कारण नेगेटिव हो गया, W1, W2 के कारण नेगेटिव हो गया, W1 के कारण भी नेगेटिव हो गया और आर ए के कारण है वो पॉजिटिव हो गया, क्योंकि आर ए ऐसे लग रहा है तो ये इसको क्लॉकवाइज रोटेट कराएगा। अब यही स्टैंडर्ड है, इसी को कहने का तरीका कभी-कभी डिफरेंट, डिफरेंट हो जाता है। मैं ऐसे भी बोल देती हूँ कि जो सेक्शन मैंने कट किया है जिस पर मुझे शियर फोर्स निकालना है, उसके अगर राइट हैंड साइड में डाउनवर्ड फोर्स लग रहा है तो उसको मैं पॉजिटिव शियर फोर्स लूंगी, अपवर्ड को नेगेटिव लूंगी, और लेफ्ट हैंड साइड में इसका उल्टा होगा, डाउनवर्ड को नेगेटिव लूंगी और अपवर्ड को पॉजिटिव लूंगी। तो ये तो हो गया शियर फोर्स का। बेंडिंग मोमेंट की अगर हम बात करें तो बेंडिंग मोमेंट जो भी लोडिंग आ रही है वो अगर सैगिंग का बेंडिंग मोमेंट जनरेट कर रही है तो हम उसको पॉजिटिव लेंगे, होगिंग कर रही है तो हम उसको नेगेटिव लेंगे। सैगिंग क्या होता है, ऐसा जो शेप होता है वो सैगिंग होता है और ऐसा जो शेप होता है वो होगिंग होता है। अब सैगिंग कैसे होगा, जैसे कि ये कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है और इसमें पूरे पे यूडीएल लग रहा है तो इसका डिफ्लेक्टेड शेप आपको दिख रहा होगा कि कुछ ऐसा बनेगा, तो ये होगा सैगिंग। तो यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट आएगा वो पॉजिटिव आएगा। होगिंग का एक और जो केस जनरली होता है वो है कैंटिलीवर बीम। कैंटिलीवर बीम में इस तरीके से अगर यूडीएल लग रहा है तो ये यूडीएल के कारण कैसे डिफ्लेक्ट होगी, ऐसे होगी, और ये होगिंग है तो यहाँ पर जो बेंडिंग मोमेंट आएगा वो नेगेटिव आएगा। अब हम कुछ सिंपल से लेके कॉम्प्लिकेटेड तक डिफरेंट डिफरेंट केसेस लेंगे, बिल्कुल बेसिक से देखेंगे कि सबसे इजी वाले जो केसेस हैं उनमें हम कैसे निकालते हैं, ताकि आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो पाए कि कैसे होता है शियर फोर्स डायग्राम और कैसे हम उसको प्लॉट करते हैं। उससे लेके फिर हम कुछ टफ क्वेश्चंस भी देखेंगे, कुछ स्पेशल केसेज जो ईएससी के एग्जाम में पूछे गए हैं और बाकी एग्जाम्स में भी बार-बार रिपीट होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने बहुत ही सिंपल सा एक केस लिया है। एक कैंटिलीवर बीम है जिसमें यहाँ पर पॉइंट लोड लग रहा है, ये लोड डब्लू है, बीम की लेंथ हम ले लेते हैं एल।
अब मुझे शियर फोर्स निकालना है तो मैंने एक्स एक्स डैश का एक सेक्शन लिया है डब्लू से एक्स डिस्टेंस पर। डब्लू से एक्स डिस्टेंस पर हम सेक्शन कट करते हैं ताकि हम उसकी इक्वेशन लिख पाएँ और उस इक्वेशन में फिर हम डिफरेंट डिफरेंट जगह की वैल्यू एक्स की वैल्यू रख के शियर फोर्स कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं शियर फोर्स की इक्वेशन लिखूँ तो वो आएगी S F is equal to W W fix है, पॉइंट लोड है तो इसका टोटल मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रहेगा। और यहाँ से लेके अगर मैं यहाँ तक जाती हूँ तो कोर कोई भी एक्स्ट्रा पॉइंट लोड या यूडीएल या रिएक्शन कुछ भी नहीं आ रहा है, तो मेरा शियर फोर्स है वो यहाँ से लेके यहाँ तक कांस्टेंट हो जाएगा और उसका मैग्नीट्यूड हो जाएगा डब्लू। अब डब्लू होगा ये पॉजिटिव होगा क्योंकि ये एक्स एक्स डैश के अबाउट इसको anti clockwise sorry clockwise rotate कर रहा है। तो इसका BMD अगर मैं प्लॉट करूंगी, सॉरी SFT अगर प्लॉट करूंगी तो ऐसा आ जाएगा, यहाँ पर भी डब्लू है और यहाँ पर भी डब्लू है और ये पॉजिटिव है। नेक्स्ट आता है BMD। BMD की अगर बात करें तो मैं बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन लिखूंगी, यही एक सेक्शन है एक्स एक्स डैश पर, तो इक्वेशन आएगी डब्लू इंटू एक्स। अब मैं x is equal to zero रखती हूँ तो मुझे ये नाम दे देते हैं इनको, इसका ए है ये बी है, तो मुझे बी पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट मिल जाता है, वो जीरो के इक्वल होगा। अगर मैं x is equal to L लिखती हूँ तो मुझे बेंडिंग मोमेंट मिल जाता है ए पॉइंट पर, उसकी वैल्यू हो जाएगी डब्ल्यू इंटू एल। और ये यहाँ पर होगिंग कर रहा है तो ये नेगेटिव आएगा, ये नेगेटिव साइन आएगा, यहाँ नेगेटिव साइन आएगा, यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर डब्ल्यू एल है, ये हमें पता चल गया। अब यहाँ से यहाँ तक जो वेरिएशंस है वो कैसे होगा, बी एम प्रोपोर्शनल है x raise to power one के, और ये इक्वेशन तो आपने स्कूल टाइम में पढ़ी होगी सबने कि y is equal to m x plus c एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन हो सकती है। इसी को थोड़ा मैं सिंप्लीफाइड फॉर्म में ऐसे भी लिख सकती हूँ। तो y अगर x की पावर वन के प्रोपोर्शनल है तो ये वेरिएशन होगा, ये लीनियर होगा। तो ये यहाँ पर जो ग्राफ बनेगा वो एक स्ट्रेट लाइन होगा, इस तरीके से इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन। अब हम दूसरा केस लेते हैं कि पॉइंट लोड के बजाय यूडीएल लग रहा है। अब यूडीएल के केस में ये ए पॉइंट है, ये बी है, लोड की इंटेंसिटी है W kilo newton पर मीटर और ये टोटल लेंथ है, ये एल है। सेम मैंने सेक्शन लिया है एक एक्स एक्स डैश पर और इसकी डिस्टेंस इधर बी पॉइंट से है एक्स। अब मैं अगर शियर फोर्स की इक्वेशन लिखूंगी तो ये इक्वेशन पहली बात तो आएगी W into x, क्योंकि x तो डिस्टेंस पर लोडिंग लग रही है और W kilo newton पर मीटर है, वो लोड की इंटेंसिटी है। तो डिस्ट्रीब्यूटेड जो लोड है उसका मैग्नीट्यूड होता है लोडिंग डायग्राम के एरिया के इक्वल। ये ऑर्डिनेट मेरी W है, डिस्टेंस x है, तो इसका एरिया आ जाएगा W into x. ये आ गया shear force, ये पॉजिटिव होगा क्योंकि क्लॉकवाइज रोटेशन दे रहा है। अब ये जो इक्वेशन है ये सेम इक्वेशन बी से लेके ए तक पूरी लेंथ के लिए एप्लीकेबल होगी। क्यों होगी? क्योंकि कोई भी एक्स्ट्रा इसमें बीच में पॉइंट लोड, रिएक्शन ऐसा कुछ भी नहीं आ रहा है कि मेरी इक्वेशन चेंज हो। अब मैं x is equal to zero put करूंगी तो मुझे shear force मिल जाएगा बी पॉइंट का जीरो के equal. X is equal to L put करूंगी तो मुझे shear force मिल जाएगा ए पॉइंट के, वो होगा डब्ल्यू एल के इक्वल। तो अब मैं प्लॉट कर दूं, यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर डब्ल्यू एल है। वेरिएशन कैसा होगा? X raise to power one के प्रोपोर्शनल है तो स्ट्रेट लाइन आएगा और ऐसा मेरा SFD बन गया। अब मैं इक्वेशन लिखती हूँ BMD की। बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन होगी W into x. ये तो टोटल लोड हुआ क्योंकि जो लोडिंग डायग्राम है इसका एरिया होता है, ये टोटल लोड होता है। मुझे बेंडिंग मोमेंट चाहिए तो जिस सेक्शन के अबाउट बेंडिंग मोमेंट निकाल रही हूँ उस सेक्शन से इस लोडिंग के सेंटर की डिस्टेंस मैं लूंगी, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो ये सेक्शन है, ये लोडिंग का सेंटर है, वो इसके बीच में आएगा क्योंकि रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगुलर एरिया का तो सेंट्रोइड इसके मिड पॉइंट पे होगा। तो ये डिस्टेंस मेरी आ जाएगी एक्स बाई टू। ये लोडिंग है, ये अगर इसका सेंटर है, ये सेक्शन है, तो ये इनके बीच की डिस्टेंस एक्स बाई टू आ जाएगी क्योंकि ये वाली डिस्टेंस है, ये एक्स है। तो अब डिस्टेंस आ गई एक्स बाई टू, इक्वेशन आ जाएगी बेंडिंग मोमेंट की W X square by two. X is equal to zero रखूंगी तो मुझे बेंडिंग मोमेंट मिल जाएगा बी पॉइंट का, जिसकी वैल्यू होगी zero. X is equal to L रखेंगे तो बेंडिंग मोमेंट मुझे मिलेगा ए पॉइंट का और उसकी वैल्यू होगी W L square by two. यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर W L square by two है और यहाँ पर अब वेरिएशन जो आएगा वो पैराबोलिक होगा क्योंकि x raise to power two के प्रोपोर्शनल है। Y square is equal to four a x, ये x square is equal to four a y, तो वाई एक्स स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, ये पैराबोला की इक्वेशन होती है, इसलिए यहाँ पर जो वेरिएशन आएगा वो पैराबोलिक आएगा। एक और मिस्टेक कर रहे हैं हम यहाँ पर, ये नेगेटिव होगा क्योंकि ऊपर से लोड लग रहा है ऐसे, तो ये इसको ऐसे डिफ्लेक्ट करेगा, तो ये हॉगिंग जनरेट करेगा, तो ये नेगेटिव आएगा, यहाँ पर भी नेगेटिव आएगा और ये डायग्राम भी नीचे प्लॉट होगा ऊपर ना होके। तो ये डायग्राम ऐसे बनेगा।
ये यहाँ पर वेरिएशन है, ये पैराबोलिक है और यहाँ पर वेरिएशन है, ये स्ट्रेट लाइन है। तो अगर यूडीएल है, यूडीएल लोड एक्ट कर रहा है तो shear force proportional होगा x raise to power one के और बेंडिंग मोमेंट आ जाएगा x raise to power two के प्रोपोर्शनल। और हमें पता भी है कि हमारा ये रिलेशन होता है shear force और बेंडिंग मोमेंट में। तो जो x raise to power shear force में आ रहा है उसका प्लस वन हो जाएगा बेंडिंग मोमेंट में, क्योंकि बेंडिंग मोमेंट मेरा तब आता है जब मैं shear force को इंटीग्रेट करती हूँ। तो, तो x का इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर होगा, एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब होगा, तो एक डिग्री उसमें एड ऑन हो जाती है। ये केस हमने ले लिया। अब नेक्स्ट है, ये पिछले वाले जैसा ही है, थोड़ा सा मैंने चेंज किया है कि यहाँ पर ये कोई लोडिंग लाइन लग रही है बी और सी के बीच में। अब यहाँ पर मैं अगर इक्वेशन लिखती हूँ तो पहले मैंने बी और सी वाले सेक्शन के लिए इक्वेशन लिखी, मैंने यहाँ पर ये डिस्टेंस ली एक्स, ये डिस्टेंस एक्स डिस्टेंस ली, यहाँ पर एक सेक्शन ले लिया x x dash. B C के लिए अगर मैं shear force की इक्वेशन लिखूंगी तो क्या आएगी, क्या कोई लोडिंग है इसमें? कोई वर्टिकल लोडिंग नहीं है, shear force zero हो गया। कोई लोडिंग ही नहीं है तो बेंडिंग मोमेंट भी कहाँ से आएगा, तो बेंडिंग मोमेंट भी जीरो हो गया। तो इसका अगर मैं SFD प्लॉट करूंगी तो ये एक स्ट्रेट लाइन ही आएगा इस तरीके से, यहाँ से लेके यहाँ तक ये एक्स, जो एक्सेस है वो ही आएगी, कुछ वाई कोऑर्डिनेट इस ग्राफ में नहीं आएगा। अब मैं क्या करूंगी, बी है ये, ये सी पॉइंट है, अब मुझे इधर मूव करना है। इधर मूव करने के लिए आप अपने हिसाब से एक्स सेक्शन कहीं से भी ले सकते हो, आपको उसके अकॉर्डिंग इक्वेशन लिखनी है और उसके अकॉर्डिंग ही वैल्यूज पुट करनी है। मैं सेक्शन ले लेती हूँ यहाँ से, बी पॉइंट से, ये मेरा बी पॉइंट है, तो यहाँ से मैंने सेक्शन ले लिया है। ये ये डिस्टेंस मेरी एक्स मैंने बी से एज्यूम करी है। तो अब सेक्शन ए बी के लिए मेरी shear force की इक्वेशन क्या हो जाएगी, W into X, loading diagram का एरिया, यहाँ पर मेरा सेक्शन है, और बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन हो जाएगी minus W X square by two. Same पिछले में किया वैसा ही है, बट अब हम एक्स की वैल्यूज रखेंगे तो बी के लिए एक्स की वैल्यू जीरो होगी और ए के लिए एक्स की वैल्यू एल हो जाएगी। सेम इसी तरीके हम इसमें भी इक्वेशन लिख देंगे तो वैसा ही आएगा। अगर shear force की मैं बात करूं तो shear force diagram ऐसे आएगा और आगे ये ऐसे जा रहा है, क्योंकि बी और सी के बीच में ना shear force है ना बेंडिंग मोमेंट है, तो इनके बीच का जो डायग्राम बनेगा वो एक ये एक्स एक्सिस ही बनेगा सिर्फ, कोई वाई ऑर्डिनेट इसमें नहीं होगा। या हम ये कह सकते हैं कि इसकी वाई ऑर्डिनेट है वो जीरो होगी।
नेक्स्ट अब मैंने एक थोड़ा सा अलग केस लिया है, कैंटिलीवर में ही दो पॉइंट लोड लग रहे हैं ताकि आपको पता चले कि इक्वेशन चेंज कैसे होती है अगर लोडिंग आ जाती है दूसरी। तो, तो एल बाई टू डिस्टेंस पे डब्ल्यू टू लग रहा है, इधर एल बाई टू डिस्टेंस पे डब्ल्यू वन लग रहा है। ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है। अब मैं पहले बी सी वाला सेक्शन लेती हूँ। बी सी वाला जो स्पैन है इसमें मैंने सेक्शन लिया है एक्स, एक्स डैश, कितनी डिस्टेंस पे, डब्ल्यू वन से एक्स डिस्टेंस पर। अब मैं शियर फोर्स की इक्वेशन लिखूंगी तो शियर फोर्स होगा plus W one, X X dash के about W one, clockwise rotation दे रहा है और इसके अलावा कोई फोर्स आ नहीं रहा है। बीसी वाले स्पैन में ये इक्वेशन एप्लीकेबल होगी। तो अब मैं इसका अगर साथ के साथ SFD प्लॉट करूं तो यहाँ पर ये सी पॉइंट हो गया, ये थोड़ा सा क्लियर करते हैं, ये सी पॉइंट हो गया, ये बी पॉइंट हो गया, ये ए पॉइंट हो गया। अब इसमें क्या होगा कि यहाँ पर है डब्ल्यू वन और यहाँ से लेके यहाँ तक डब्ल्यू वन ही है। बी पॉइंट पर आते ही इक्वेशन चेंज हो जाएगी एकदम से। बी पॉइंट से जब हम आगे बढ़ेंगे तो अब इक्वेशन चेंज हो जाएगी। अब अगर मैं ए बी वाले स्पैन के लिए इक्वेशन लिख रही हूँ और मैं राइट हैंड साइड को ही कंसिडर कर रही हूँ, कैंटिलीवर में आप राइट हैंड साइड से अगर कंसिडर करोगे तो आपको इजी पड़ेगा क्योंकि आपको रिएक्शंस निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी उसमें। तो अब मैंने सेक्शन लिया है यहाँ पर, ये सेक्शन लिया है एक्स एक्स डैश, यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर बी से। अब मेरा शियर फोर्स क्या हो जाएगा, W one plus W two. तो आगे के लिए मेरा ग्राफ ये बनेगा, बी से ए तक सेम ही रहेगा शियर फोर्स का मैग्नीट्यूड, ये हॉरिजॉन्टल लाइन होगी, ये ऑर्डिनेट होगी W one plus W two और ये वाली ऑर्डिनेट भी W one plus W two होगी, ये रेड वाली ऑर्डिनेट। पास वाले रेक्टेंगल में, में ये जो बन रहा है इसकी जो ऑर्डिनेट है ये डब्ल्यू वन है और ये टोटल है ये W one plus W two है। और ये जो डिस्टेंस है, ये वाली डिस्टेंस है, ये इक्वल होगी डब्ल्यू टू के। तो एकदम से सडनली पॉइंट लोड आता है तो शियर फोर्स डायग्राम है ये उस मैग्नीट्यूड से इंक्रीज हो जाता है या डिक्रीज हो जाता है डिपेंडिंग ऑन साइन। अभी यहाँ पर क्या हुआ कि डब्ल्यू टू के कारण इंक्रीज हो गया क्योंकि दोनों सेम साइन के थे। एक पॉसिबिलिटी अगर ऐसी हो कि ये डब्ल्यू टू कलर चेंज करते हैं कुछ, ये W2 अगर यहाँ पर लग रहा होता, एक मैं दूसरा केस अज्यूम कर रही हूँ कि W2 downward ना लगे अपवर्ड लग रहा होता, तो ये शियर फोर्स डायग्राम कैसा बनता। ये तो यहाँ तक हो गया W1। अब अगर W2 का मैग्नीट्यूड W1 से ज्यादा है तो ये ऐसे जाता है यहाँ से, ये ऑर्डिनेट अब होती W2 minus W1, ये वाली ऑर्डिनेट होती, क्योंकि इस पॉइंट पर अब शियर फोर्स हो जाता हमारा W1 minus W2। तो W2 अगर ग्रेटर है तो ये नेगेटिव साइड में चला जाएगा और डायग्राम है वो ऐसे बनेगा। ये भी ऑर्डिनेट होगी W1 minus W2 और ये वाली ऑर्डिनेट भी होगी, ये वाली होगी W2 minus W1, ये वाली ऑर्डिनेट है, W1 ये वाली ऑर्डिनेट है। यहाँ पर भी इन दोनों को अगर आप सम करोगे तो ये W2 के इक्वल आएगा। आप साइन को अगर छोड़ के इन दोनों का सम करोगे तो ये W1 के इक्वल आएगा, तो थोड़ा सॉरी W2 के इक्वल आएगा। तो आपको थोड़ी क्लैरिटी आ गई होगी पॉइंट लोड लगते ही कैसे शियर फोर्स चेंज होता है। सडनली आपको उसमें एक वर्टिकल लाइन इस तरीके से नीचे जाती हुई या ऊपर जाती हुई दिखेगी। सेम ये चीज BMD में होगी अगर किसी पॉइंट पर कोई कपल लग रहा है, कोई मोमेंट लग रहा है। अगर यहाँ पर ये एक मोमेंट मैंने लगा दिया सिक्स किलो न्यूटन पर मीटर, तो वहां पर एक वर्टिकल लाइन आएगी। तो ये हो सकते हैं डिफरेंट केस। इसके लिए आप BMD भी ड्रॉ कर सकते हो। इक्वेशन है वो इस वाले स्पैन के लिए एक अप्लीकेबल होगी, आगे वाले के लिए फिर आपको दूसरी इक्वेशन लिखनी पड़ेगी। तो ये केस हमने डिस्कस कर लिया कि W2 अगर अपवर्ड लग रहा होता तो कैसा डायग्राम बनता। इसके बाद नेक्स्ट आता है simply supported beam. Simply supported beam में आपको रिएक्शंस भी चाहिए होते हैं, और वैसे भी रिएक्शंस तो आपको आने ही चाहिए निकालना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जगह आपको पूरी सिविल इंजीनियरिंग में ज़रूरत पड़ेगी। तो वैसे तो बहुत बेसिक सी चीज़ है, बट फिर भी मैं एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। जैसे कि ये कोई लोडिंग है W, ये B है, ये A है। मैं स्टैंडर्ड तरीका कैसे होता है उससे एक बार एक्सप्लेन करती हूँ आपको। हम क्या करते हैं, सिग्मा we zero करते हैं। तो ये रिएक्शन अगर आर ए है, ये आर बी है, लोडिंग डब्लू है, तो R A plus R B दोनों अपवर्ड लग रहे हैं, माइनस जो डाउनवर्ड लग रहा है, this should be equal to zero, क्योंकि बीम इक्विलिब्रियम में है तो सिग्मा we zero होगा, सिग्मा एम जीरो होगा और सिग्मा एच जीरो होगा। एच का तो बहुत ही रेयर क्वेश्चंस में ही होता है कि यूज होता है, कोई इंक्लाइन लोडिंग है, अदरवाइज तो सिर्फ सिग्मा we zero और सिग्मा एम जीरो यही इक्वेशंस हम यूज करते हैं। नेक्स्ट अब है कि मुझे मोमेंट जीरो करना है, ये दोनों हिंज सपोर्ट है, तो यहाँ पर मैं मोमेंट जीरो करूंगी।
तो अगर मुझे आर ए निकालना है तो मैं बी के अबाउट मोमेंट ज़ीरो कर देती हूँ। Sigma M B should be equal to zero. अब आर ए के कारण मोमेंट क्लॉकवाइज आएगा तो उसको मैं पॉजिटिव ले लेती हूँ, आर ए इंटू एल हो जाएगा। अगर ये टोटल डिस्टेंस है, ये एल है, और ये वाली डिस्टेंस हम अज्यूम कर रहे हैं एल बाई टू, और इधर की भी एल बाई टू हो जाएगी। तो R A into L minus anti clockwise moment आएगा इस डब्ल्यू के कारण, तो W into L by two, क्योंकि मैं मोमेंट ले रही हूँ बी के अबाउट, ये लोडिंग यहाँ पर लग रही है तो इनके बीच की डिस्टेंस क्या होगी, लोडिंग और पॉइंट के बीच की डिस्टेंस आएगी L by two, this should be equal to zero. यहाँ से मेरा आर ए आ गया डब्ल्यू बाई टू, और इस इक्वेशन से आर बी भी आ जाएगा डब्ल्यू बाई टू, क्योंकि दोनों का सम तो डब्ल्यू के इक्वल है। अब ये तो हमने सिंपल केस लिया, बट इस तरीके से आप कहीं पर भी लोडिंग हो आप ये निकाल सकते हो रिएक्शंस। बट अगर आपका स्ट्रक्चर सिमेट्रिक है, अगर सिंपली सपोर्टेड बीम है कोई, तो वो सिमेट्रिक स्ट्रक्चर है, कोई फिक्स्ड बीम है, सिमेट्रिक स्ट्रक्चर है, दोनों साइड पर सपोर्ट्स हैं वो एक टाइप के ही हैं, और आपकी लोडिंग भी सिमेट्रिक है। लोडिंग सिमेट्रिक कैसे है कि इस सेंटर के अबाउट में देखूँ तो लोडिंग है वो दोनों साइड में सेम टाइप की है। जैसे कि अभी जो डब्लू है ये बिल्कुल सेंटर पे लग रहा है, तो ये सिमेट्रिक लोडिंग है। तो ऐसे में जो भी रिएक्शन है वो हाफ हाफ आएगा दोनों में, जो भी वर्टिकल लोड डाउनवर्ड लग रहा है वो दोनों रिएक्शंस में आधा आधा चला जाएगा, जैसे यहाँ पर हुआ है। इसके अलावा सिमेट्रिक लोडिंग और क्या हो सकती है कि यहाँ पर भी लोडिंग है, यहाँ पर भी लोडिंग है, एक डब्लू यहाँ लग रहा है, एक डब्लू वन यहाँ लग रहा है, यहाँ पर भी डब्लू वन लग रहा है, ये दोनों ही डब्लू वन जो ये हाफ स्पान दोनों साइड बच रहे हैं इनके सेंटर पॉइंट पे लग रहे हैं। तो अब मैं इसके अबाउट अगर देखूँ तो लोडिंग सिमेट्रिक है, यहाँ से जितनी डिस्टेंस पर जो लोड लग रहा है डब्लू वन, दूसरी साइड में भी उतनी ही डिस्टेंस पर लोड लग रहा है डब्लू वन। इस टाइप की लोडिंग है तो आप रिएक्शन है वो डायरेक्टली वर्टिकल फोर्स का हाफ हाफ कर सकते हो। अब मुझे निकालना है, ड्रॉ करना है शियर फोर्स डायग्राम और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। पहले मैं इसको पॉइंट सी ले लेती हूँ और बीसी के लिए शियर फोर्स की इक्वेशन लिखती हूँ। बीसी के लिए शियर फोर्स क्या हो जाएगा, डब्ल्यू बाई टू जो आरबी के कारण आ रहा है, और इसका साइन होगा वो नेगेटिव होगा, तो यहाँ से यहाँ तक नेगेटिव डब्ल्यू बाई टू हो गया। इसके बाद सी पॉइंट पर पहुँचते एकदम से मेरा डब्ल्यू आ गया है, और अब मैंने सेक्शन लिया है यहाँ पर, तो इस डब्ल्यू के कारण रोटेशन क्लॉकवाइज आ रहा है, आरबी के कारण एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है, तो आरबी के कारण तो माइनस डब्ल्यू बाई टू हो गया। ए बी वाले स्पैन के लिए शियर फोर्स की इक्वेशन है ये।
ऊपर वाले बीसी के लिए है। तो ए बी वाले स्पैन के लिए शेयर फोर्स की इक्वेशन हो जाएगी minus W by two plus W और ये वैल्यू आएगी डब्ल्यू बाई टू। तो सी पॉइंट पर आते ही जैसे ही हम सी से आगे बढ़ते हैं डब्ल्यू का लोड वहाँ पर लग रहा है और इसके कारण ये वैल्यू आ जाती है पॉजिटिव का डब्ल्यू बाई टू। तो ये शियर फोर्स डायग्राम बनेगा ऐसा, इस तरीके से बनेगा हमारा shear force diagram. Bending moment की अगर हम बात करें तो आरबी के कारण जो मोमेंट आएगा वो सैगिंग जनरेट करेगा, क्योंकि ये कॉर्नर्स पे से ऊपर उठा रहा है। तो आरबी के कारण सैगिंग होगा और बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, बीसी स्पान के लिए बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू हो जाएगी आरबी जिसकी वैल्यू है W by two into X. ये वाला अगर सेक्शन मैंने यहाँ पर एक्स एक्स डैश लिया हुआ है तो W by two into X हो गई। ये सेम इक्वेशन मेरी अप्लीकेबल होगी सी पॉइंट तक। सी पॉइंट के बाद मेरी इक्वेशन चेंज हो जाएगी। तो यहाँ से लेके ये आएगा पॉजिटिव का W L by four, C point के लिए एक्स की value one by L by two है तो ये डब्ल्यू एल बाई फोर आ जाएगा। तो ये डब्ल्यू एल बाई फोर आ गया। Then इसके बाद जैसे आर ए के कारण सैगिंग आ रहा है, आर बी के कारण भी सैगिंग आ रहा है, तो सेम ही बनेगा BMD दोनों साइड। ये थोड़ा आपको प्रैक्टिस से समझ आने लग जाएगा, बट अभी अगर आपको नहीं आ रहा है तो आप यहाँ से एक्स एक्स डैश पे सेक्शन ले लो और इधर से इक्वेशन लिख लो। आप इधर से भी लिख सकते थे, लेकिन इधर से अब आर बी भी लेना पड़ेगा और डब्ल्यू भी लेना पड़ेगा, तो दो टर्म आएँगी उसमें, इधर से लोगे तो एक ही टर्म आएगी। इधर से आप अगर इक्वेशन लिखोगे, प्लॉट करोगे, तो ये ऐसा BMD बन जाएगा आपका। नेक्स्ट केस आता है कि जो सिंपली सपोर्टेड बीम है, अगर उसमें यूडीएल लग रहा है तो, तो यहाँ पर लोडिंग तो हो जाएगी डब्ल्यू बाई टू, रिएक्शन तो हो जाएगी W by two W by two, क्योंकि सिमेट्रिक लोडिंग है, पूरे में लग रहा है। और शियर फोर्स की इक्वेशन अगर मैं ये ए है, ये बी है और बीच वाला पॉइंट सी है, तो मैं बी सी वाले स्पैन के लिए शियर फोर्स की इक्वेशन लिखूंगी। सेक्शन लिया है मैंने एक्स एक्स डैश, यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर। तो अब शियर फोर्स की इक्वेशन क्या बनेगी, minus W by two, UDL के कारण पॉजिटिव आएगा, लोडिंग होगी, वही यूडीएल के कारण जो लोडिंग है उसका मैग्नीट्यूड हो जाएगा W into X, W intensity है, एक्स डिस्टेंस पर लोडिंग लग रही है, तो ये जो डायग्राम बन रहा है इसका एरिया ये डब्ल्यू इंटू एक्स आ गया।
अब मैं शियर फोर्स इसमें निकाल सकती हूँ इस पॉइंट का एट बी। बी के लिए मैं क्या करूँगी, एक्स की वैल्यू जीरो रख दूंगी, तो मेरा शियर फोर्स आ जाएगा minus W by two. Shear force at C, X की वैल्यू आ जाएगी एल बाई टू और यहाँ से minus W by two plus W into L by two. ध्यान रहे यहाँ पर ये है कैपिटल डब्ल्यू आएगा, ठीक है ना, ये कैपिटल डब्ल्यू है क्योंकि कैपिटल डब्ल्यू क्या है, टोटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू है लोडिंग की इंटेंसिटी, तो टोटल वर्टिकल लोड हो जाएगा स्मॉल डब्ल्यू इंटू एल और इसका हाफ होगा वो दोनों पॉइंट्स पे रिएक्शन होगा। तो ये थोड़ा लिखने में ध्यान रखिए आप, ये यहाँ पे कैपिटल डब्ल्यू आएगा, ये स्मॉल डब्ल्यू है, तो ये कैपिटल डब्ल्यू हो गया, ये भी कैपिटल डब्ल्यू हो गया और यहाँ पर ये small W into L by two आएगा। Small W into L by two है, ये किसके इक्वल होगा, डब्ल्यू बाई टू के, क्योंकि स्मॉल डब्ल्यू इंटू एल तो डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू के इक्वल है, तो minus W by two plus W by two और सेंटर पॉइंट पर जो शियर फोर्स है वो जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से शियर फोर्स है, यहाँ पर माइनस डब्ल्यू बाई टू है इस वाले पॉइंट पे, ऐसे बनेगा। अब आप इधर से खुद प्लॉट करोगे इस वाले सेक्शन के लिए तो आपका आ जाएगा डायग्राम इस तरीके से। जो सी पॉइंट है वहां पर शियर फोर्स जीरो है, यहाँ पर माइनस डब्ल्यू बाई टू है, यहाँ पर प्लस डब्ल्यू बाई टू है। सेम जैसे हमने इसके इसके लिए किया है उसी तरीके से आप ए और सी के लिए खुद प्लॉट करोगे और वेरीफाई करोगे कि ऐसा आ रहा है क्या आपका डायग्राम। अब हम इसके लिए BMD डायग्राम प्लॉट करते हैं। बेंडिंग मोमेंट की पहले हम इक्वेशन लिखते हैं स्पैन बीसी के लिए। सेम जैसे शियर फोर्स में किया, बी से एक्स डिस्टेंस पे हमने सेक्शन लिया है एक्स एक्स डैश, और इसके लिए हम बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन लिखेंगे और फिर एक्स की वैल्यूज रख के बी और सी पे बेंडिंग मोमेंट निकालेंगे। तो बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन क्या होगी, एक तो आर बी के कारण बेंडिंग मोमेंट आ रहा है, आर बी के कारण जो बेंडिंग मोमेंट आ रहा है वो पॉजिटिव होगा, क्योंकि अगर इस सेक्शन के अबाउट देखें तो ये बीम को ऐसे वो बेंड कर रहा है, तो ये सैगिंग वाला है, तो ये पॉजिटिव होगा आर बी इंटू एक्स, क्योंकि ये डिस्टेंस है, ये एक्स है। जो यूडीएल है इसके कारण आएगा वो नेगेटिव होगा, क्योंकि ये मेरा अगर सेक्शन एक्स डैश है तो लोडिंग इस तरीके से जो लग रही है वो बीम को ऐसे डिफ्लेक्ट करेगी।
तो ये होगिंग वाला है, यहाँ पर इसका साइन है वो हम नेगेटिव लेंगे। तो नेगेटिव में हो जाएगा W into X total loading multiply by जो डिस्टेंस है बीच की x by two. R B की वैल्यू हमें पता है कि कैपिटल डब्ल्यू बाई टू है, जिसको हम small W L by two भी लिख सकते हैं, into X minus W X square by two. ये बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन आ गई। जब मैं एक्स की वैल्यू ज़ीरो पुट करूंगी तो मुझे बेंडिंग मोमेंट मिल जाएगा बी पॉइंट पर, जिसकी वैल्यू होगी ज़ीरो। जब एक्स की वैल्यू है एल बाई टू पुट करूंगी तो मुझे बेंडिंग मोमेंट मिल जाएगा सी पॉइंट पर, जिसकी वैल्यू होगी W L by two into L by two minus W L by two का square into one by two. ये W L square by four minus W L square by eight और ये आ जाएगा W L square by eight positive. तो वेरिएशन कैसा होगा? वेरिएशन है वो पैराबोलिक होगा और ऐसा बनेगा कुछ बेंडिंग मोमेंट डायग्राम कि यहाँ से है, यहाँ पर W L square by eight है सेंटर पॉइंट पर और ये ग्राफ जाएगा वो कुछ इस तरीके से जाएगा, पैराबोलिक वेरिएशन होगा। ये वेरिएशन है, ये पैराबोलिक है और सिमेट्रिक स्ट्रक्चर है, तो इसी तरीके से इधर का BMD बन जाएगा। अब हम लेते हैं एक यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड। यहाँ पर लोडिंग है यूनिफॉर्मली वेरिंग, इस पॉइंट पर लोड की इंटेंसिटी ज़ीरो है, इस पॉइंट पर लोड की इंटेंसिटी डब्ल्यू है। तो सबसे पहले तो हम शियर फोर्स की इक्वेशन लिखेंगे। एक सेक्शन लेंगे यहाँ से एक्स एक्स डैश, ये सेक्शन है, यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर है। अब ध्यान से देखना है शियर फोर्स की इक्वेशन क्या होगी। टोटल जो लोड लग रहा है वो, रिएक्शन तो यहाँ पर कुछ है नहीं क्योंकि अदर एंड फ्री है, कैंटिलीवर बीम है, बट यहाँ पर एक जो यूडीएल लग रहा है उसके कारण वर्टिकल लोड आ रहा है सिर्फ, तो उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, ये जो लोडिंग डायग्राम बन रहा है इसका एरिया। अब इसका एरिया निकालने के लिए मैं क्या करूंगी, half into base into height होता है ट्राइंगल का एरिया। तो मुझे बेस तो पता है, ये वाली ऑर्डिनेट नहीं पता, तो मैं ये वाली ऑर्डिनेट कैसे निकालूंगी कि एल डिस्टेंस में मेरी लोड की इंटेंसिटी इंक्रीज कितनी हो रही है, डब्लू हो रही है, यहाँ पर जीरो थी, यहाँ पर डब्लू हो गई, तो एल लेंथ में लोड में ये इंटेंसिटी इंक्रीज हो रही है डब्लू से, एक मीटर की लेंथ में हो जाएगी डब्लू बाई एल और एक्स मीटर की लेंथ में इंक्रीज हो जाएगी W by L into X. तो यहाँ की जो एक्स डिस्टेंस पर जो डब्लू एक्स है लोडिंग इंटेंसिटी वो इक्वल आ जाएगी W by L into X के। अब मैं डायग्राम ये लिख दूंगी area one by two into X into W by L into X, W square upon two L, sorry W upon two L into X square.
इक्वेशन अप्लीकेबल होगी यहाँ से लेके यहाँ तक एक ही, कोई लोड की इंटेंसिटी में चेंज नहीं आ रहा है और कोई अलग से रिएक्शन या फिर पॉइंट लोड भी नहीं लग रहा है। तो यहाँ पर तो x is equal to zero पे ज़ीरो हो जाएगा शियर फोर्स और यहाँ पर आएगा x is equal to L रखेंगे तो W L square upon two L यानी W L by two. तो ये यहाँ पर वेरिएशन होगा, ये पैराबोलिक होगा, ये आपको ध्यान देना है कि x raise to power two आ रहा है तो वेरिएशन है, ये पैराबोलिक है। क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे भी पूछा जाता है कि कौन सी टाइप की लोडिंग हुई, तो शियर फोर्स डायग्राम का वेरिएशन है वो पैराबोलिक होगा। तो अगर आपने ये डिफरेंट केसेस प्रैक्टिस किए हैं एक बार खुद से तो आप आंसर कर पाओगे क्वेश्चन देखते ही। तो ये पैराबोलिक हो गया, ये बन गया आपका एसएमटी। अब जब हम BMD बनाएंगे तो यहाँ पर तो हमने सिर्फ फोर्स का मैग्नीट्यूड निकाला था, वहां पर उस फोर्स के इस फोर्स के मैग्नीट्यूड को हम डिस्टेंस से मल्टीप्लाई करेंगे। तो बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन क्या होगी, सेम यही सेक्शन है एक्स एक्स डैश, इसके लिए बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन हो जाएगी टोटल लोड, टोटल लोड आ रहा है मेरा W X square by two L multiply by distance, कौन सी डिस्टेंस, जो लोडिंग डायग्राम है उसके सेंट्रोइड की एक्स एक्स डैश से डिस्टेंस। अगर मेरा ऐसा ट्राइंगल बन रहा है तो इस वाले एंड से एक्स बाई ये डिस्टेंस अगर एक्स है तो इस वाले से एक्स बाई थ्री पे सेंट्रोइड होता है ट्राइंगल का। ये बात आपको पता होनी चाहिए, नहीं है तो अब याद रखना। इधर वाले से तो एक्स बाई थ्री होता है और इधर वाले से टू एक्स बाई थ्री होता है। तो इधर वाले से हमें यहाँ पर निकालनी है क्योंकि ऐसा बन रहा है लोडिंग डायग्राम और ये मेरा सेक्शन है एक्स एक्स डैश। तो यहाँ से ये हो गया W square upon two L तो लोडिंग होगी और डिस्टेंस आ जाएगी मेरी एक्स बाई थ्री। इक्वेशन आ गई W X cube divided by three L. अब यहाँ पर इसकी वैल्यू जीरो होगी, एक्स की वैल्यू अगर हम एल रखेंगे तो बेंडिंग मोमेंट मिल जाएगा मुझे, ये अगर ए पॉइंट है ये बी पॉइंट है तो इस पॉइंट का बेंडिंग मोमेंट मिल जाएगा। Bending moment at A will be equal to W L cube upon three L, तो ये इक्वल आ जाएगा W L square upon three. ये यहाँ पर आ गया बेंडिंग मोमेंट, सॉरी ये सिक्स आ जाएगा यहाँ पर, तो थोड़ा सा कैलकुलेशन मिस्टेक है, टू टू है ना सिक्स हो जाएगा, तो ये सिक्स आ रहेगा, यहाँ पर भी सिक्स आ जाएगा। वेरिएशंस यहाँ पर जो होंगे वो क्यूबिक होंगे और बेंडिंग मोमेंट नेगेटिव आएगा, तो नीचे की साइड हम प्लॉट करेंगे ऐसे बनेगा। ये वेरिएशन यहाँ पर है, ये क्यूबिक है, cubic means x raise to power three के प्रोपोर्शनल है, ये वाला वेरिएशन है पैराबोलिक है। ध्यान रहे कि शियर फोर्स डायग्राम का जो भी वेरिएशन है उससे एक डिग्री प्लस हो जाएगा बेंडिंग मोमेंट का वेरिएशन। क्यों हो जाएगा ऐसा? क्योंकि ये रिलेशन होता है शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट में। तो बेंडिंग मोमेंट क्या होगा, शियर फोर्स डायग्राम का इंटीग्रेशन।
अब shear force raise x raise to power one है तो उसका इंटीग्रेट एक्स स्क्वायर आएगा। अगर शियर फोर्स एक्स स्क्वायर की टर्म में है तो उसका इंटीग्रेशन एक्स क्यूब आएगा। तो ये रिलेशन हमेशा ट्रू होगा। जो भी शियर फोर्स डायग्राम का डिग्री ऑफ वेरिएशन आ रहा है उसको प्लस वन कर दोगे तो बेंडिंग मोमेंट का मिल जाएगा आपको। अब ये ऐसा क्वेश्चन है नेक्स्ट जो कि पूछा जाता है डिफरेंट एग्जाम्स में। ओवरहैंग का केस है ये एक, कि यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है और सपोर्ट से दोनों साइड पर ओवरहैंगिंग बीम है, ओवरहैंग हो रही है। सपोर्ट से आगे अगर हम एक्सटेंड कर देते हैं किसी बीम को तो इस पोर्शन को हम बोलते हैं ओवरहैंग। तो ओवरहैंग है वो स्मॉल ए स्मॉल ए है, टोटल लेंथ है वो एल है, बीच की length L minus two A हो जाएगी। अब इसके अगर मैं शियर फोर्स डायग्राम प्लॉट करूं तो यहाँ से लेके यहाँ तक वेरिएशन है वो लीनियर होगा और बेंडिंग जो शियर फोर्स आएगा इस यूडीएल के कारण वो नेगेटिव होगा। तो मेरा शियर फोर्स डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी ऐसे ही होगा, बट यहाँ पर वो होगा शियर फोर्स डायग्राम वो पॉजिटिव होगा, मैग्नीट्यूड सेम रहेगा क्योंकि ए सेम है, बट ये इस तरीके से ऊपर बनेगा और वेरिएशन है वो लीनियर है। बीच में ये जो सी पॉइंट होगा इस पॉइंट पर शियर फोर्स है वो जीरो होगा। क्यों होगा शियर फोर्स जीरो? क्योंकि सेंटर पॉइंट पर एक तो वर्टिकल लोडिंग आ रही है जो कि टोटल लोडिंग का हाफ है, एक रिएक्शन आ रहा है जो भी टोटल लोडिंग का हाफ होगा, क्योंकि जो लोडिंग है वो सिमेट्रिक है, स्ट्रक्चर सिमेट्रिक है, तो टोटल ऊपर से अगर डब्ल्यू एल लोड आ रहा है तो दोनों रिएक्शंस में W L by two, W L by two जाएगा। तो मैं सेंटर फोर्स पर शियर फोर्स निकालूंगी तो डब्ल्यू एल बाई टू मेरा रिएक्शन आ रहा है और डब्ल्यू एल बाई टू ही मैग्नीट्यूड होगा यू डी एल वाला जो हाफ पोर्शन में लोड लग रहा है उसका। तो यहाँ पर शियर फोर्स जीरो आएगा और ऐसा बनेगा मेरा shear force diagram. Shear force diagram ऐसा बन रहा है, मिड पॉइंट पे शियर फोर्स जीरो आ रहा है, it means bending moment यहाँ पर मैक्सिमम होगा। एक ये भी मुझे इससे बात पता चलती है। अब बेंडिंग मोमेंट कैसा कैसा शेप बन सकता है वो डिफरेंट डिफरेंट पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। मैं इनिशियली अगर स्टार्ट करूं बनाना बेंडिंग मोमेंट ओवरहैंग वाले पोर्शन के लिए बनाऊं तो मेरा वेरिएशन है वो पैराबोलिक होगा और ये वाला है ये होगिंग वाला बेंडिंग मोमेंट जनरेट करेगा, ऐसे करेगा इसको। तो क्या होगा अब यहाँ पर, यहाँ पर मेरा बेंडिंग मोमेंट नेगेटिव आएगा, उसका मैग्नीट्यूड होगा W X square by two इस वाले सेक्शन के लिए। यहाँ से अगर मैं एक्स सेक्शन लेती हूँ तो, तो उसकी वैल्यू यहाँ तो जीरो हो जाएगी और ये माइनस का होगा क्योंकि ये ऐसे बेंड कर रहा है बीम, बीम को होगिंग जनरेट कर रहा है। X is equal to A पे इसकी वैल्यू हो जाएगी minus W A square by two, ये आ गया। और ऐसा ही बनेगा इधर का।
माइनस का W A square by two. अब बीच में कैसा सेफ हो सकता है? बीच में क्या होगा, यहाँ पर आते ही आर ए पिक्चर में आएगा। ये आर ए जो लोडिंग लग रही है इसका मैग्नीट्यूड काफी ज्यादा है, ये पिक्चर में आएगा और जैसे जैसे हम इस डायरेक्शन में मूव करेंगे इससे डिस्टेंस बढ़ती जाएगी, इसका मैग्नीट्यूड भी ज्यादा है, जितनी ज्यादा डिस्टेंस बढ़ेगी मेरा मैग्नेटिक बेंडिंग मोमेंट है वो उतना ही ज्यादा बढ़ जाएगा। अब तीन पॉसिबिलिटी हो सकती है, एक तो हो कि इतना ज्यादा हो कि ये पॉजिटिव साइड ही ले जाए ग्राफ को, एक पॉसिबिलिटी। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि ये जस्ट इसको टच करे, ये दूसरी पॉसिबिलिटी। तीसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि ये इसको टच भी ना कर पाए, एक्स एक्सिस को, ऐसा ही रह जाए। ऊपर बेंडिंग मोमेंट किसके कारण जा रहा है, बेंडिंग मोमेंट पॉजिटिव किसके कारण आ रहा है, आर ए के कारण। जैसे जैसे आर ए की डिस्टेंस बढ़ेगी बेंडिंग मोमेंट पॉजिटिव साइड जाना चाहेगा, नेगेटिव वाला बेंडिंग मोमेंट है वो कम होता जाएगा क्योंकि पॉजिटिव वाला बढ़ रहा है। इस रीजन में बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन क्या क्या होगी, एक तो आर ए के कारण मोमेंट है जो कि पॉजिटिव है और एक यूडीएल के कारण है जो कि नेगेटिव है। तो आर ए वाला बढ़ रहा है, यूडीएल वाला भी बढ़ रहा है, क्योंकि मैं सेक्शन अगर यहाँ पे लेती हूँ यहाँ के बजाय, तो यहाँ से मेरा सेक्शन यहाँ शिफ्ट हुआ तो क्या हुआ, इतनी डिस्टेंस मेरे यूडीएल की लेंथ बढ़ गई है और ये नेगेटिव ही जनरेट कर रहा है, होगिंग ही कर रहा है, बेंडिंग मोमेंट नेगेटिव ही है। बट आर ए का मैग्नीट्यूड इसके कंपेरेटिवली काफी ज्यादा है, तो धीरे धीरे आर ए डोमिनेट करने लग जाता है और आर ए के कारण बेंडिंग मोमेंट है वो पॉजिटिव है। अब ये तीनों में से कौन सा शेप बनेगा ये डिसाइड करता है कि ए की वैल्यू क्या है। इतना तो आपको अभी समझ आ रहा होगा कि मेरा ओवरहैंग जितना ज्यादा होगा उतना ही मेरा ये वाला मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा, और ये मैग्नीट्यूड मान लिया मेरा इतना ज्यादा है तो अब आर ए इसको कितना बैलेंस करेगा, कितना आर ए डोमिनेट करेगा। आर ए की मैग्नीट्यूड तो ज्यादा है लेकिन फिर भी ये वाला मैग्नीट्यूड इतना ज्यादा हो गया है कि आर ए इसको बैलेंस करके पॉजिटिव साइड में बेंडिंग मोमेंट नहीं ले जा पा रहा है। तो ये जो यहाँ पर है पॉसिबिलिटी, ये हम निकालते हैं इस वाले केस के लिए कि मेरे ए और एल में क्या रिलेशन होगा कि मेरा ग्राफ है वो ऐसा बने कि ये जस्ट टच कर रहा है एक्स एक्सिस को, जीरो हो रहा है सेंटर पॉइंट पे। अब इस पॉइंट पे मैं सेंटर पॉइंट होगा ये, इस पर मेरा बेंडिंग मोमेंट जीरो हो, ये मैं निकाल सकती हूँ। कैसे निकालूंगी, इस पॉइंट पर मैंने सेंटर पॉइंट पे बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन लिख दी और उसको जीरो के इक्वेट कर दिया। अब हम नेक्स्ट पेज पे थोड़ा सा देखते हैं कि कैसे करना है इसको। हमें बेंडिंग मोमेंट को जीरो हम थोड़ा सा फिर से बना लेते हैं डायग्राम कि ये है यूडीएल, ये ए है, ये बी है, ये distance L minus two A है, ये ओवरहैंग ए है और ये ओवरहैंग ए है। अब यहाँ पे हम इक्वेशन लिख देते हैं, इस पॉइंट को सी से नाम दे रही हूँ मैं, या फिर थोड़ा सा चेंज कर देते हैं नाम। ए बी तो हो गया, सी डी इनको कर देते हैं, सी ये हो गया, डी ये हो गया और सेंटर पॉइंट को ई से डिनोट कर देते हैं। मुझे क्या करना है, ई पॉइंट पे बेंडिंग मोमेंट को ज़ीरो इक्वेट करना है। ई पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट की मेरी इक्वेशन क्या होगी? एक तो जो मेरा पॉइंट लोड है, जो आर ए है उसके कारण मोमेंट आ रहा है, आर ए के कारण मोमेंट आ रहा है, वो मेरा सैगिंग करेगा, उसके कारण पॉजिटिव होगा बेंडिंग मोमेंट। तो ये आएगा W L by two minus L minus two A by two. W L by two तो ये रिएक्शन है और डिस्टेंस जो ये है, ये वाली डिस्टेंस, ये टोटल डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक एल माइनस टू ए है, तो इसका हाफ ये वाली डिस्टेंस हो जाएगी जो ए और ई के बीच की है, जिससे मुझे मल्टीप्लाई करना है आर ए को। दूसरा जो यूडीएल के कारण है वो नेगेटिव होगा, उसकी वैल्यू हो जाएगी डब्ल्यू एल बाई टू, तो लोडिंग हो गई, क्योंकि अब मैं यहाँ तक का पूरा ही कंसिडर कर रही हूँ, ई पॉइंट पर मैं बेंडिंग मोमेंट निकाल रही हूँ, इनटू मल्टीप्लाई बाई इस टोटल डिस्टेंस का हाफ जो कि हो जाएगा एल बाई फोर। ये जीरो के इक्वल होना चाहिए तो ही एम ई जीरो होगा, और ये जीरो के इक्वल करने के लिए हम इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे तो हमारी इक्वेशन बनेगी ये। इसको आप फर्दर अगर सोल्व करोगे तो इक्वेशन आएगी two L minus four A is equal to L या A is equal to L by four. तो अब मुझे पता चल गया डायग्राम कैसा बनेगा। अगर A is equal to L by four है तब तो ऐसा वाला बनेगा, A less than L by four है, ओवरहैंग बहुत कम है, ओवरहैंग बहुत कम है तो मेरी ये वैल्यू बहुत छोटी है, तो आर ए डोमिनेट कर जाएगा और इसको पॉजिटिव साइड ले जाएगा। तो मेरा A less than L by four है तो ये वाला डायग्राम बनेगा, A greater than L by four है तो ये वाला डायग्राम बनेगा। ये थोड़ा सा आपको समझ में आना चाहिए बहुत अच्छे से कि ओवरहैंग जितना ज्यादा होगा ये वाला मैग्नीट्यूड मेरा उतना ही ज्यादा होगा, जो मेरा सपोर्ट पे बेंडिंग मोमेंट आ रहा है ये उतना ही ज्यादा होगा। ये ज्यादा होगा तो फिर ये आर ए का बेंडिंग मोमेंट डोमिनेट नहीं कर पाएगा, इसको पॉजिटिव नहीं कर पाएगा, तो ऐसा बनेगा डायग्राम। ये तीन पॉसिबिलिटीज हो गई, इस पर बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब यहाँ पर क्या आपको पता चल रहा है पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर कौन सा है? जो फर्स्ट वाला केस है उसी में पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर आ रहा है और ये है पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर वन, ये है पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर टू, क्योंकि ये ऐसे पॉइंट्स है जहां पर बेंडिंग मोमेंट अपना साइन चेंज कर रहा है, पॉजिटिव से नेगेटिव हो रहा है या नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है। अब क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है कि कौन सी कौन सी बीम में पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर होता है, ओवरहैंग, फिक्स्ड बीम। अगर दो आपको ऑप्शन दिए तो फिक्स्ड बीम चूज करोगे, क्योंकि ओवरहैंग में हो भी सकता है और ना भी हो। फर्स्ट थर्ड केस था, सेकंड केस था, इनमें तो नहीं हुआ पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर कर। बट अगर आपको simply supported beam, cantilever beam को सिंपल सी लोडिंग की दी है और उसके साथ आपको दिया ओवरहैंग बीम, तो आप ओवरहैंग बीम आंसर करोगे, क्योंकि उन दोनों में तो है ही नहीं पॉसिबिलिटी, इसमें हो सकती है।
अब एक और इसमें क्वेश्चन ये बनता है कि ओवरहैंग कितना हो कि ये वाला जो पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट है ये इक्वल हो जाए नेगेटिव वाले बेंडिंग मोमेंट के, जो यहाँ पर आ रहा है या नेगेटिव वाला बेंडिंग मोमेंट मेरा जो यहाँ पर आ रहा है, तो ये वाला बेंडिंग मोमेंट और ये वाला बेंडिंग मोमेंट ये दोनों इक्वल हो जाए, उस स्पेशल केस के लिए मेरा ओवरहैंग की वैल्यू कितनी होनी चाहिए। अब ये निकालने के लिए हम फिर से इसका बनाते हैं डायग्राम और इक्वेशन लिखते हैं। ये है यहाँ पर ये पॉइंट लोड, अ, जो रिएक्शन है वो है, ये डब्ल्यू एल बाई टू है, ये डब्ल्यू एल बाई टू है। मुझे क्या करना है कि ये ए पॉइंट है, ये बी है, ये सी है, ये डी है और ये ई है। मुझे ये करना है कि ई पॉइंट पर जो रिएक्शन आ रहा है, सॉरी ई पॉइंट पर जो बेंडिंग मोमेंट आ रहा है वो इक्वल होगा ए पॉइंट के बेंडिंग मोमेंट के, मैग्नीट्यूड उनका इक्वल होगा। अब जब हम ए पर बेंडिंग मोमेंट लिखेंगे, इक्वेशन लिख देते हैं, क्या आएगा सपोर्ट पे minus W A square by two आएगा अगर ये ए है तो, और ई पॉइंट पर क्या आएगा W L by two minus L minus two A by two, ये तो आ गया आर ए के कारण, minus W L square by eight. इसको मैं थोड़ा सा और लिख देती हूँ जैसे पहले किया था, अगर आपको समझ नहीं आया तो। W into L by two तो हो गया टोटल लोड, और इसकी डिस्टेंस हो गई एल बाई फोर, तो ये W L square by eight आया यहाँ पर। अब मुझे इन दोनों को इक्वेट करना है, बट यहाँ पर मैं ये माइनस साइन इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि ये होगिंग है, तो मुझे इनका मैग्नीट्यूड को इक्वेट करना है, तो ये मैं माइनस साइन है इसको इग्नोर करूंगी। यहाँ पर मिस्टेक करते हैं स्टूडेंट्स, माइनस साइन जो होगिंग में मैंने लगाया है जानबूझ के होगिंग को रिप्रेजेंट करने के लिए, उस साइन को मैं हटा दूंगी और उसके बाद इनको इक्वेट करूंगी। तो W L by two L minus two A by two minus W L by two into L by four, ये इक्वल हो जाएगा W A square by two के। ये मैंने इक्वेट किया, इससे आप सॉल्व करोगे तो आपकी इक्वेशन बनेगी ये minus L square by four is equal to zero. अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है तो आप कैलकुलेटर के बिना तो कर नहीं पाओगे इसको सॉल्व, तो एडवाइस मेरी तरफ से तो ये है कि आप ये वैल्यू याद रखो क्योंकि ये स्पेशल केस है और पूछा जाता है एग्जाम्स में। तो ये रिलेशन होगा यहाँ पर ओवरहैंग और लेंथ के बीच में। कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि सपोर्ट्स के बीच की लेंथ कितनी होगी, तो point two zero seven L इधर वाला होगा, point two zero seven L ही इधर वाला होगा। इसको एल में से अगर आप सम करके घटा दोगे तो point five eight six L है वो बीच वाली आ जाएगी। ये क्वेश्चन बेसिकली ई एस के एग्जाम में पूछा गया था और ये काफ़ी स्टेट एग्जाम्स में रिपीट होता है।
बट यहाँ पर कैलकुलेटर के बिना आप कर नहीं पाओगे सोल्व। पिछला जो केस था ये एल बाई फोर वाला, ये तो आप एग्जाम में भी कर सकते हो, याद ना भी रखो तो कोई इश्यू नहीं है, बट ये मुझे लग रहा है थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग हो रहा है, तो याद रख लो तो बेटर है। ये सेकंड वाला जो केस था, अदरवाइज आप फिर निकाल सकते ही हो इस इक्वेशन से। तो ये सारे स्पेशल केसेस हमने डिस्कस कर लिए ताकि डायग्राम देखते ही आपको आइडिया हो जाए कि किस टाइप की लोडिंग हो सकती है। अब हम जो पीवाईक्यूज हैं उनको डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में दिया है कि पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर है वो कौन से पॉइंट, कौन सा पॉइंट है। तो जहाँ पर भी बेंडिंग मोमेंट अपना साइन चेंज करता है वो पॉइंट होता है पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर। जैसे कि अगर इस तरीके से है BMD, इनिशियली ऐसे था, उसके बाद इस तरीके से जा रहा है, तो ये वाला पॉइंट है, ये पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर होगा, तो यहाँ पर डी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में दिया है कि सीर स्पान क्या है। ये ईएस के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, देन काफी ज्यादा एग्जाम्स में रिपीट हुआ है फिर। तो कोई ऐसा स्पैन जिसमें कि shear force कांस्टेंट है उसको बोला जाता है शीयर स्पैन, सी होगा आंसर। कि shear force है किसी सेक्शन पर, किसी बीम में, वो अगर जीरो है तो बेंडिंग मोमेंट है उस सेक्शन पे वो क्या होगा। तो हमने पढ़ा है कि ये रिलेशन होता है shear force और बेंडिंग मोमेंट में। तो shear force अगर किसी सेक्शन पे जीरो है, it means bending moment वहां पर मैक्सिमम हो गया या मिनिमम होगा। कोई कर्व को अगर हम देखें, जैसे हम बेंडिंग मोमेंट का कर्व प्लॉट कर रहे हैं तो वो इस तरीके से जा रहा है, तो मैक्सिमम जहाँ पे होगा ये वाला पॉइंट है, ये मैक्सिमा है, क्योंकि इसके बाद ये नीचे जाने लग गए हैं। तो ये जो पॉइंट है यहाँ पर इसका स्लोप है वो जीरो होगा। ये वाला पॉइंट है ये मिनिमम है, ये मिनिमा है, तो मिनिमा पे भी स्लोप जीरो होता है। तो ये बेसिक प्रॉपर्टी है मैथमेटिक्स की, कोई फंक्शन है वो अपने मैक्सिमा और मिनिमा पे जीरो होता है। बी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में दिए है कि एक कंटिलीवर है उसमें यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लग रहा है, तो shear force किस तरीके से वेरी करेगा। ये कोई कंटिलीवर है और यहाँ पर इस तरीके से लोड लग रहा है यूडीएल, तो हम ये सेक्शन लेते हैं एक एक्स एक्स डैश, यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर, और यहाँ पर निकालते हैं shear force. कैंटिलीवर में आप इस डायरेक्शन से, ये left hand, sorry right hand side वाले से अगर कंसीडर करोगे तो ज़्यादा इजी पड़ेगा कैलकुलेशन। तो यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे मैं राइट हैंड साइड का जो सेक्शन है उस पर अगर shear force देखूं तो डब्ल्यू यू डी एल है तो डब्ल्यू इंटू एक्स आ जाएगा टोटल लोड यहाँ से यहाँ तक का, और यही shear force हो जाएगा क्योंकि और कोई रिएक्शन वगैरह आ नहीं रहा है यहाँ पर, तो डब्ल्यू एक्स आ जाएगा shear force.
तो ये लीनियर लो है, ये एक स्ट्रेट लाइन बनेगा तो लीनियर लो आ जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में दिए है कि सपोर्ट्स पे जो बेंडिंग मोमेंट है वो सिंपली सपोर्टेड बीम है, उसके केस में क्या होगा? तो सिंपली सपोर्टेड बीम ये होती है कि एक साइड से इस तरीके से हिंज सपोर्टेड है और दूसरी साइड है वो रोलर सपोर्टेड है। ये होती है सिंपली सपोर्टेड बीम। तो इसमें इन दोनों पर ही यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट नहीं आएगा। जो फिक्स सपोर्ट है उन पर बेंडिंग मोमेंट आता है, इन पर नहीं आता है, क्योंकि ये हिंज सपोर्ट है तो अगर इसमें कोई बेंडिंग मोमेंट रिजल्टेंट एक्ट कर रहा होगा तो उस केस में फिर रोटेट ही हो जाएगी, इक्विलिब्रियम ही नहीं बनेगा। तो यहाँ पर आ जाएगा zero, option C. Question number six में दिया है कि यहाँ पर ये जो लोडिंग दी गई है इस केस में लेफ्ट सपोर्ट से कितनी डिस्टेंस पर शियर फोर्स जीरो होगा। तो ये लेफ्ट सपोर्ट है, यहाँ का रिएक्शन है आर एल, यहाँ का रिएक्शन को हम लिख देते हैं आर आर, जो राइट सपोर्ट का रिएक्शन है। सबसे पहले तो हमें रिएक्शन निकालना होगा, उसके बाद हम मानेंगे कि लेफ्ट सपोर्ट से एक्स डिस्टेंस पर शियर फोर्स है वो जीरो आ रहा है, तो हम उसकी इक्वेशन लिखेंगे और उसको जीरो के इक्वेट कर देंगे। तो राइट सपोर्ट के बाद मोमेंट जीरो करेंगे तो इक्वेशन आएगी आर एल इंटू फोर, क्योंकि ये वाली डिस्टेंस है फोर है, माइनस फिफ्टीन इंटू टू, ये तो टोटल लोडिंग हो गई, और बी से इस लोड का सेंटर है उसकी डिस्टेंस आ जाएगी टू प्लस वन इधर आ जाएगा three is equal to zero. तो यहाँ से आर एल आएगा thirty into three divided by four, और ये आ जाएगा fifteen by two, forty five by two, twenty two point five आ जाएगा। अब लिखना है मुझे शियर फोर्स की इक्वेशन एक्स डिस्टेंस पे, ये आएगा twenty two point five minus fifteen into x is equal to zero, और यहाँ से एक्स आएगा twenty two point five upon fifteen, इसको सॉल्व करोगे तो वन पॉइंट फाइव आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में दिया है कि एक सिंपली सपोर्टेड बीम है और सब्जेक्टेड है कपल से समवेयर इन द स्पान, तो ये क्या प्रोड्यूस करेगा कि ये कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है, इसमें अगर इस तरीके से यहाँ पर कोई कपल लग रहा है, कोई मोमेंट लग रहा है एम, तो क्या होगा, इसका इक्विलिब्रियम हम देखेंगे तो ये दोनों सिंपली सपोर्ट्स हैं, यहाँ पर मोमेंट तो आएगा नहीं, यहाँ पर आएगा सिर्फ रिएक्शन, और वो रिएक्शन हम निकाल सकते हैं अगर ये आर ए है, ये आर बी है, यहाँ पर एक पर पॉजिटिव आएगा एक पर नेगेटिव आएगा, और यहाँ पर जो भी रिएक्शन आर ए पे आ रहा है वही रहेगा शियर फोर्स यहाँ से लेके यहाँ तक। तो रेक्टेंगुलर शियर फोर्स डायग्राम बनेगा। मोमेंट की अगर बात करें तो यहाँ पर रिएक्शन आ रहा है, इसके कारण मोमेंट होगा वो यहाँ तक लीनियरली चेंज होगा। यहाँ पर देन एम मोमेंट लग रहा है तो सडनली यहाँ पर चेंज आएगा और उसके बाद फिर से सेम उसी तरीके का ग्राफ इस डायरेक्शन में भी बनेगा। इस तरीके से बनेगा बेंडिंग मोमेंट की equation. R A into X होगा तो लीनियर होगा ये। अब यहाँ पर सेकंड में दिया है कि पैराबोलिक बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम लीनियर होगा, ये गलत स्टेटमेंट है। रेक्टेंगुलर शियर फोर्स डायग्राम होगा। थर्ड में दिया है कि ये पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों बेंडिंग मोमेंट है वो प्रोड्यूस करेगा और मैक्सिमम होगा at the point of application of couple. तो ए से लेके यहाँ तक इस तरीके से लीनियरली जाएगा और एम जहाँ पर एक्ट कर रहा है वहाँ पर इसकी वैल्यू सडनली है वो चेंज होगी। तो फर्स्ट और थर्ड है ये करेक्ट स्टेटमेंट है, डी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर एट्थ में दिए है कि शियर फोर्स एफ और मोमेंट एम है वो किसी सेक्शन पे क्या होंगे। फिक्स्ड एंड से फाइव मीटर पर अगर कोई कैंटिलीवर बीम है, ये इस तरीके से कैंटिलीवर बीम है having a length of seven metre, total length है seven metre, five metre from the fix end हमसे पूछा गया है। तो यहाँ पर हमसे पूछा गया शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट। अगर एक पॉइंट लोड लग रहा है थ्री मीटर पर, यहाँ पर लग रहा है ये पॉइंट लोड, ये पॉइंट लोड लग रहा है, ये डिस्टेंस है थ्री मीटर है और एक यूडीएल लग रहा है टोटल लेंथ पे, एक यूडीएल लग रहा है, ये पूरी लेंथ पे लग रहा है। तो हमें इस वाले सेक्शन पे पूछा है, पॉइंट लोड मेरा लग रहा है यहाँ, तो इस वाले सेक्शन पे अगर मैं इधर से कंसिडर करूँगी राइट हैंड साइड से तो पॉइंट लोड तो आएगा नहीं, सिर्फ यूडीएल के कारण आएगा शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट। शियर फोर्स हो जाएगा फोर किलो न्यूटन पर मीटर का लोड है, डब्लू इंटू डिस्टेंस कितनी है ये वाली two metre, four into two eight kilo newton का शियर फोर्स आ गया। इस वाले सेक्शन के अबाउट ये वाला शियर फोर्स है, ये क्लॉकवाइज रोटेशन दे रहा है तो हम इसको पॉजिटिव लेंगे। देन हम लिखते हैं बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन। बेंडिंग मोमेंट हो जाएगा फोर इंटू टू, ये तो टोटल लोड हो गया, और इसको लोडिंग के सेंटर से जो डिस्टेंस है वो उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डिस्टेंस टू का हाफ आ जाएगी वन, और ये इस तरीके से लग रहा है बेंडिंग मोमेंट, तो ये होगिंग जनरेट कर रहा है, तो होगिंग होगा तो ये मोमेंट है ये नेगेटिव आएगा, तो एट का ये नेगेटिव होगा, ए हो जाएगा आंसर।
क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में दिया है कि एक कैंटिलीवर है जो कि सब्जेक्टेड है कंसंट्रेटेड लोड से W at free end and prop at the same level reaction at prop कितना होगा। कि यहाँ पर ये हमने लोडिंग लगाई है और इसको प्रोप नीचे से सपोर्ट किया गया है इसी पॉइंट पर, तो रिएक्शन क्या होगा। तो अगर ये रिएक्शन हम इस तरीके से लगा रहे हैं कि ये सेम लेवल पर ही इसको रख ले, कोई इसमें डिफ्लेक्शन नहीं आने दे, तो उस केस में क्या होगा कि ये डब्लू ही होगा, क्योंकि ये डब्लू से कुछ कम हुआ तो ये इस तरीके से नीचे डिफ्लेक्ट हो जाएगी, ये डब्लू से कुछ ज़्यादा हुआ तो फिर ये डब्लू का इफेक्ट ज़्यादा आएगा और ये ऊपर डिफ्लेक्ट हो जाएगी। और अगर सेम लेवल पे रखना है तो इक्वल लोड डब्लू यहाँ पर नीचे रिएक्शन आएगा, ये जो प्रोप पे आ रहा है। क्वेश्चन नंबर टेंथ में दिया है कि बेंडिंग मोमेंट डायग्राम है, उसका स्लोप है किसी पॉइंट पर, ये इक्वल होगा coordinates of the shear force diagram at that point. तो shear force equal होता है D M by D x, ये तो हमने पढ़ा है कि बेंडिंग मोमेंट को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो shear force के इक्वल आएगा, और डिफ्रेंशिएशन होता है किसी भी फंक्शन का वो उसका स्लोप ही होता है। तो फर्स्ट सही स्टेटमेंट है। सेकंड में दिए है कि जो shear force diagram है उसका एरिया निकाले अगर हम दो पॉइंट्स के बीच में, तो वो इक्वल होगा उन दोनों के बीच में जो मोमेंट है उनके डिफरेंस की बेंडिंग मोमेंट। तो जैसे कि मेरा shear force diagram कुछ इस तरीके से मान लिया, कुछ ऐसी लोडिंग है कि मेरा ऐसा shear force diagram आ रहा है किसी पर्टिकुलर सेक्शन पे, जो टोटल बीम है उसके किसी पर्टिकुलर पार्ट को मैं कंसिडर कर रही हूँ, तो उसमें इस तरीके से आ रहा है और ये यहाँ पर एम वन है, ये यहाँ पर एम टू है। तो इसी रिलेशन को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि एम इक्वल होगा shear force dot D x का integration, S F D x का इंटीग्रेशन इक्वल आएगा जो shear force diagram है उसका एरिया। ये तो चीज़ काफ़ी जगह यूज़ करते हैं हम कि इंटीग्रेशन है तो वो एरिया के इक्वल होगा जो ग्राफ बन रहा है उसके। तो यहाँ से यदि दो पॉइंट है वन और टू, उनके बीच में अगर मैं ये वाला shear force diagram का एरिया निकाल लेती हूँ तो ये इक्वल आएगा, ये डी एम इक्वल है इसके, तो इसमें यहाँ पे इंटीग्रेट करेंगे तो इधर तो आ जाएगा M two minus M one और इधर आ जाएगा area of shear force diagram. तो ये जो हमारे पास रिलेशन है इसी से हमें पता चलता है कि दो पॉइंट्स के बीच में अगर मैं shear force diagram का एरिया निकालती हूँ तो वो उन दोनों पॉइंट्स पे जो बेंडिंग मोमेंट है उनके डिफरेंस के इक्वल होगा। तो यहाँ पर बी आएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में दिया है कि एक सिंपली सपोर्टेड बीम है जो कि कैरी कर रहा है uniformly distributed load 8 kilo newton per metre over the whole span of 3 metre. तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कहाँ पर आएगा? सिंपली सपोर्टेड बीम है, पूरे पे यूडीएल लग रहा है और इसकी लेंथ टोटल है three metre. Eight kilo newton per metre का यूडीएल है। टोटल लोड इस पर हो जाएगा चौबीस किलो न्यूटन। ये दोनों सपोर्ट्स पे आधा आधा जाएगा क्योंकि सिमेट्रिक है। तो ट्वेल्व किलो न्यूटन यहाँ हो गया, ट्वेल्व किलो न्यूटन यहाँ हो गया। अब ये आर बी है, ये ए है, ये आर बी है। अब यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे अगर बेंडिंग मोमेंट की हम इक्वेशन लिखें तो वो क्या हो जाएगी, M X is equal to twelve, twelve into X minus eight into X into X by two. अब हमें पता है कि एस एफ इक्वल होता है D M by D X के, तो जहाँ पर भी मोमेंट है वो मैक्सिमम होगा या मिनिमा होगा, उन वाले पॉइंट्स पे शियर फोर्स जीरो होगा। तो अब मैं अगर ऐसे इक्वेशन लिखूं कि यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे शियर फोर्स जीरो हो रहा है, तो वो ऐसा मेरा पॉइंट होगा जहाँ पर बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम है। और शियर फोर्स जीरो की मैं इक्वेशन कैसे लिखूंगी, एक्स डिस्टेंस पे शियर फोर्स की इक्वेशन क्या आएगी, S F is equal to twelve minus W into X is equal to zero. X आ जाएगा, एक्स आ जाएगा ट्वेल्व बाई डब्लू और डब्लू की वैल्यू है एट, जो यू डी एल है मेरा, तो ये थ्री बाई टू आ गया, मतलब वन पॉइंट फाइव मीटर के डिस्टेंस पे जो मिड पॉइंट है यहाँ पर, यहाँ पर जो बेंडिंग मोमेंट है वो मैक्सिमम होगा। क्वेश्चन में मेरे से वैल्यू पूछी गई है जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट है, तो मैं इस इक्वेशन में एक्स की वैल्यू रख दूंगी, तो एम वन पॉइंट फाइव मीटर पर आ जाएगा twelve into one point five minus eight into one point five into one point five by two, और इसको जब आप सोल्व करोगे तो बी आ जाएगा nine kilo newton metre. Question number twelfth में दिया है कि एक कैंटिलीवर बीम है जो कि सब्जेक्टेड है moment at the free end, तो इसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम कैसे बनेगा। ये इस तरीके से है और यहाँ पर कोई मोमेंट लग रहा है इसमें फ्री एंड पे, तो इसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम हम बनाएंगे तो यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे में ही ये मोमेंट है, ये कांस्टेंट ही रहेगा, तो ये ग्राफ बनेगा, ये रेक्टेंगल बनेगा, क्योंकि यहाँ पर एम लग रहा है और यहाँ से लेके यहाँ तक पहुँचते पहुँचते इसके बीच में ना कोई रिएक्शन आ रहा है, ना कोई मोमेंट आ रहा है, ना कोई लोडिंग आ रही है, तो एम ही रहेगा बेंडिंग मोमेंट, कोई चेंजेस ही नहीं आएंगे, तो रेक्टेंगल बनेगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन में दिए है कि एक सिंपली सपोर्टेड बीम है, फोर मीटर जिसकी लेंथ है, सब्जेक्टेड है वो एक यूडीएल से दो किलो न्यूटन पर मीटर की जो इंटेंसिटी है लोडिंग की, तो मैक्सिमम शियर फोर्स क्या होगा सपोर्ट पर। तो हम ये बना लेते हैं बीम, सिंपली सपोर्टेड बीम है, ये रोलर सपोर्ट हो गया, ये हिंज सपोर्ट हुआ, टोटल लेंथ है फोर मीटर, यूडीएल लग रहा है टू किलो न्यूटन पर मीटर का। Maximum shear force at the support, support पे जो शेयर फोर्स होता है सिंपली सपोर्टेड बीम में वो रिएक्शन ही होता है। अब रिएक्शन क्या आएगा, टोटल लोडिंग कितनी होगी, टू इंटू फोर एट, तो एट किलो न्यूटन की टोटल लोडिंग है, सिमेट्रिक है स्ट्रक्चर और लोडिंग तो यहाँ पर आ जाएगा फोर किलो न्यूटन की लोडिंग और यहाँ पर हो जाएगा फोर किलो न्यूटन का लोडिंग। अब अगर मैं शेयर फोर्स डायग्राम बनाती हूँ तो सपोर्ट पे तो क्या मेरा जो रिएक्शन लग रहा है वही शेयर फोर्स है, तो ए आएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में दिया है कि एक कैंटिलीवर बीम है जिसका स्पैन एल है, वो सब्जेक्टेड है clockwise moment M at free end, तो shear force at any point of the beam क्या होगा। ये कैंटिलीवर बीम है, यहाँ पर अगर मोमेंट एम लग रहा है कोई फ्री एंड पे, तो उस केस में शेयर फोर्स क्या होगा किसी पॉइंट पर, तो शेयर फोर्स क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, जीरो आएगा शेयर फोर्स, क्योंकि यहाँ पर मोमेंट एम लग रहा है तो बेंडिंग मोमेंट तो आएगा, बट शेयर फोर्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर कोई शेयर फोर्स कोई लोडिंग नहीं है मोमेंट के अलावा, पॉइंट लोड यूडीएल ऐसा कुछ नहीं लग रहा है, कोई रिएक्शन भी नहीं आ रहा है और पूरा लेंथ के अलोंग ऐसे ही है ये। तो यहाँ पर शेयर फोर्स जीरो है और यहाँ से यहाँ तक इधर आते आते यहाँ तक पहुँचते पहुँचते भी शेयर फोर्स जीरो ही रहेगा, क्योंकि कोई रिएक्शन कोई यूडीएल कुछ लग ही नहीं रहा है यहाँ पर। बी हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में दिया है कि गिवन शेयर फोर्स डायग्राम है एक बीम का, तो इसमें बीसी पार्ट में बेंडिंग मोमेंट क्या होगा। तो आपने अगर क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए हो तो आपको देख के आइडिया लग जाएगा कि ऐसी वाली जो लोडिंग होती है कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है और इस तरीके से अगर कोई लोडिंग है तो उस केस में ऐसा SFD बनेगा कि ए से बी के बीच में तो शेयर फोर्स है और बी पर जाते ही एकदम से शेयर फोर्स जीरो हो गया है। तो एकदम से शेयर फोर्स जीरो हुआ है मतलब अपोजिट डायरेक्शन में कोई शेयर फोर्स आया होगा, तभी टोटल जो शेयर फोर्स था किसी सेक्शन पर वो जीरो हो गया और उसके बाद वो जीरो ही रहता है।
तो इस तरीके की लोडिंग होगी ये कुछ। अब इसका अगर बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाते हैं हम तो ऐसा बनता है। ये कुछ स्पेशल केसेस होते हैं जिनका अगर आपने कुछ क्वेश्चंस किए हैं तो आपके माइंड में रहेगा। और एक चीज़ हमने ये भी पढ़ी थी कि शियर फोर्स डायग्राम है, उसका एरिया इक्वल होगा M two minus M one के। मतलब शियर फोर्स डायग्राम को मैं कोई दो दो पॉइंट्स के बीच में उसका एरिया ले रही हूँ, जैसे कि मैं ए और बी को कंसिडर करती हूँ, तो ये जो एरिया है शियर फोर्स डायग्राम का, ये इक्वल होगा M B minus M A के। बी पर जो बेंडिंग मोमेंट है और ए पर जो बेंडिंग मोमेंट है, इनके डिफरेंस के इक्वल होगा शियर फोर्स डायग्राम का एरिया। तो बी और सी के बीच में तो इनका एरिया में कोई चेंज नहीं हो रहा है, शियर फोर्स जीरो ही आ रहा है। तो ये हम कह सकते हैं कि बेंडिंग मोमेंट में कुछ चेंज नहीं आ रहा है, बेंडिंग मोमेंट है वो कांस्टेंट है। मतलब जो बी पर बेंडिंग मोमेंट था वो ही सी पर है और वो जीरो नहीं होगा, क्योंकि ए से बी के बीच में तो बेंडिंग मोमेंट आ रहा है। अगर ग्राफ कुछ इस तरीके से होता कि ए और बी के बीच में भी शियर फोर्स डायग्राम है वो जीरो है, शियर फोर्स की कोई वैल्यू नहीं है, जीरो है शियर फोर्स, तो हम कह सकते थे कि बी और सी के बीच में भी शियर फोर्स जो बेंडिंग मोमेंट है वो जीरो है। बट अभी के केस में इस तरीके से बनेगा और यहाँ से आपको पता भी चल रहा है कि यहाँ से लेके यहाँ तक तो बेंडिंग मोमेंट बढ़ेगा, उसकी कुछ वैल्यू होगी, इंक्रीजिंग है, और यहाँ से लेके यहाँ तक है वो कांस्टेंट हो गया है, तो बी आएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ में दिया है कि एक लोडिंग है, ये जो क्वेश्चन में दी गई है, find the bending moment at the centre. Centre point पे बेंडिंग मोमेंट पूछा है। बहुत ही सिंपल सिंपल प्रॉब्लम्स है। यूडीएल लग रहा है, सिमेट्रिक लोडिंग है, सिमेट्रिक बीम्स का स्ट्रक्चर है, तो टोटल जो भी लोड लग रहा है वो दोनों सपोर्ट्स पे हाफ हाफ जाएगा। तो आर बी आ जाएगा यहाँ पर फोर डब्लू, क्योंकि टोटल एट मीटर का स्पैन है, डब्लू वो यूडीएल लग रहा है तो एट डब्लू की टोटल लोडिंग है, तो यहाँ पर भी फोर डब्लू आ जाएगा, यहाँ पर भी फोर डब्लू आ जाएगा। अब सेंटर पर मेरे से पूछा गया बेंडिंग मोमेंट, तो यहाँ पर ये जो सेंटर पॉइंट है इस पर बेंडिंग मोमेंट की मैं इक्वेशन लिखूंगी। तो बी आर बी के कारण आ रहा है सैगिंग और यूडीएल के कारण है होगिंग, तो सैगिंग को मैं पॉजिटिव लूंगी तो आएगा फोर डब्लू इंटू इसकी डिस्टेंस, मतलब ये वाली डिस्टेंस जो कि टू मीटर होगी, माइनस टोटल लोड लग रहा है डब्लू का, जो लोड की इंटेंसिटी है, टोटल लोड हो जाएगा इतनी डिस्टेंस का डब्लू इंटू फोर इंटू इसकी डिस्टेंस हो जाएगी यहाँ से यहाँ तक की टू, क्योंकि टोटल फोर मीटर पर यूडीएल लग रहा है तो इसका सेंटर होगा वो टू मीटर पे होगा। तो ये हो गया eight W minus eight W zero आ जाएगा सी पर। क्वेश्चन नंबर एटीन में दिया है कि अगर लोड कर्व है वो एक ओब्लिक स्ट्रेट लाइन है, मतलब इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन है, तो शियर कर्व कैसा होगा। लोडिंग है वो कोई इस तरीके से है, ओब्लिक स्ट्रेट लाइन है, मतलब यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड है, यहाँ पर ऐसे जा रहा है लोडिंग, यहाँ पर जीरो था, यहाँ पर कुछ लोड है डब्लू। तो शियर कर्व क्या होगा, तो हम कैंटिलीवर का केस लेते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस में जो भी आपको इजी लगे उस टाइप का कोई एग्जांपल लेके आप सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि जो रूल है वो तो रूल है वो तो सेम रहेगा, चाहे आप सिंपल सपोर्टेड बीम लो चाहे आप कैंटिलीवर बीम लो, जो शेप है वो तो वैसा ही रहेगा। तो अगर ये कोई कैंटिलीवर बीम है इस तरीके से, तो यहाँ पर लोड लग रहा है डब्लू, मुझे शियर फोर्स डायग्राम बनाना है तो मैं एक्स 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 डिस्टेंस पे एक सेक्शन लेती हूँ, एक्स एक्स डैश। अब एक्स डिस्टेंस पे मुझे शियर फोर्स की इक्वेशन लिखनी है, तो पहले तो मुझे ये पता होना चाहिए कि ये लोडिंग वाली ऑर्डिनेट है ये कितनी आएगी यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर तो ये ज़ीरो है और यहाँ पर ये कितनी होगी ये मैं निकालूंगी। तो निकालने के लिए क्या करेंगे, डब्लू जो लोडिंग इंटेंसिटी आ रही है एल डिस्टेंस पर, तो एक्स पे आ जाएगी W upon L by X, क्योंकि ये जो यहाँ पर लोडिंग डायग्राम बन रहा है ये वाला, इसका स्लोप निकाल लिया मैंने कि ये यहाँ से टेन थीटा इक्वल आएगा this W divided by L. अब मैं किसी भी पॉइंट पर ये वर्टिकल ऑर्डिनेट निकाल सकती हूँ, क्योंकि अगर मैं छोटा वाला ट्राइंगल कंसिडर करूँ ये वाला, तो इसमें भी ये थीटा तो सेम है, तो टेन थीटा सेम रहेगा। अब मान लिया कि जो वर्टिकल ऑर्डिनेट जो मुझे निकालनी है उसको मैं फॉर एग्जांपल डब्ल्यू एक्स से डिनोट कर रही हूँ इस तरीके से, तो डब्ल्यू एक्स अपॉन एक्स इसके इक्वल आएगा डब्ल्यू अपॉन एल के, क्योंकि मैं ब्लू वाला बड़ा ट्राइंगल लूँ या रेड कलर वाला छोटा ट्राइंगल लूँ, थीटा ये वाला एंगल है थीटा ये तो सेम है दोनों में। तो यहाँ से मुझे ये रिलेशन मिल गया और यहाँ से डब्ल्यू एक्स की वैल्यू आ जाएगी W upon L into X. अब ध्यान रहे कि ये अभी मुझे सिर्फ लोडिंग इंटेंसिटी मिली है कि इस वाले पॉइंट पर ये जो लोड है इसका ये ऑर्डिनेट है ये डब्ल्यू है। शियर फोर्स क्या होगा, शियर फोर्स होगा टोटल लोडिंग डायग्राम है उसका एरिया, ये टोटल एरिया शियर फोर्स होगा। तो टोटल एरिया कितना आ जाएगा, ये ट्रायंगल बन रहा है तो half into base into height, तो शियर फोर्स आ जाएगा यहाँ पर मेरा हाफ इंटू बेस कितना है एक्स, इंटू ये हाइट कितनी है, डब्ल्यू एक्स जो कि इक्वल होगा W upon L into X के। तो ये एक्स स्क्वायर की फॉर्म में आएगा शियर फोर्स डायग्राम, तो पैराबोलिक होगा। जो कि आप, जो भी आपकी लोडिंग की डिग्री है उसको एक से इंक्रीज कर दो। अगर लोडिंग है वो पॉइंट लोड है तो शीयर फोर्स इस तरीके से एक लाइन आएगा। अगर लोडिंग है वो पॉइंट लोड ना होके यूडीएल है तो शीयर फोर्स इस तरीके से इंक्लाइंड लाइन होगा। अगर जो लोडिंग है वो इस तरीके से यूनिफॉर्मली वेरिंग है तो पैराबोलिक होगा shear force diagram. Question number nineteen में दिया है कि एक स्टेबल सिंपली सपोर्टेड बीम है, इसमें एंड में रोलर सपोर्ट है, तो दूसरे एंड पे क्या होगा? तो सिंपली सपोर्टेड बीम बेसिकली ऐसे होते हैं कि एक पर तो रोलर सपोर्ट होता है, दूसरे पे हिंज सपोर्ट होता है। तो दोनों ही जो यहाँ पर एंड्स हैं इन पर कोई मोमेंट नहीं आता है, मोमेंट है इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर जीरो होगा। इस वाले पॉइंट पर हॉरिजॉन्टल रिएक्शन भी नहीं आएगा, बट ये हिंज वाले पे आएगा, और वर्टिकल रिएक्शन है ये दोनों पॉइंट पे आता है। तो अब क्या होगा कि ये स्टेबल है क्योंकि यहाँ से हिंज कर दिया हमने इसको इस तरीके से, तो ये इधर मूव नहीं कर पाएगी। अगर दोनों ही रोलर सपोर्ट हो गए तब तो ये इधर से कुछ हॉरिजॉन्टल फोर्स अगर हम लगाएंगे तो ये इधर चली जाएगी आगे, तो ये यहाँ पर होल्ड करके रख रही है इसको, हॉरिजॉन्टली मूव नहीं होने दे रही है। तो दूसरा है वो हिंज्ड सपोर्ट होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में दिया है कि एक कैंटिलीवर बीम है जो कैरी कर रही है uniformly distributed load over its entire length, तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट क्या होगा? एल लेंथ है, इस तरीके से यूडीएल लग रहा है, डब्ल्यू इसकी इंटेंसिटी है, तो यूडीएल लग रहा है तो बेंडिंग मोमेंट क्या होगा? तो यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे मैं कोई सेक्शन लेती हूँ और मैं राइट हैंड साइड के लिए इक्वेशन लिख दूंगी बेंडिंग मोमेंट की। तो बेंडिंग मोमेंट एक्स डिस्टेंस पर हो जाएगा total load W into X multiply by जो सेक्शन से लोडिंग के सेंटर की डिस्टेंस है, लोडिंग का सेंटर इसके बीच में आएगा यहाँ से एक्स बाई टू डिस्टेंस पर, तो इसको मैं एक्स बाई टू से मल्टीप्लाई कर दूंगी। मेरे से क्या पूछा, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट पूछा है, तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट तब होगा जब एक्स की वैल्यू मैक्सिमम होगी। एक्स की वैल्यू मैक्सिमम होगी इस वाले पॉइंट के लिए और वो एल के इक्वल होगी, तो W L square by two आ जाएगा मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट जो कि सपोर्ट पर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में दिया है कि एक फिक्स्ड बीम है। अभी तक हमने जो क्वेश्चंस देखे उनमें जो सपोर्ट था वो हिंज्ड था, अभी सपोर्ट है वो फिक्स्ड है और उस पर इस तरीके से यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लग रहा है।
अब फिक्स्ड बीम के केस में होता है कि ये है, ये डिटरमिनेट स्ट्रक्चर नहीं है, हमें उसमें कुछ दूसरे मेथड लगाने पड़ते हैं जो कि बहुत लेंदी होते हैं, उनसे हम निकालते हैं इनके जो मोमेंट्स हैं, क्योंकि ये डिटरमिनेंट स्ट्रक्चर नहीं है। इसमें तीन रिएक्शन यहाँ पर आ रहे हैं, यहाँ पर वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और एक रोटेशन वाला आएगा, और तीन ही यहाँ पर आ रहे हैं, तो छः हमारे पास अननोन हो गए और हमारे पास इक्विलिब्रियम की इक्वेशन है ओनली थ्री, तो हम इसको सोल्व नहीं कर सकते। तो फिक्स्ड बीम के केस में जो स्टैंडर्ड केसेस हैं उनके लिए आपको बेंडिंग मोमेंट, जो फिक्स्ड एंड मोमेंट है, उनकी इक्वेशन याद रखनी है। अगर यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है तो W L square by twelve आएगा और पॉइंट लोड है तो डब्ल्यू एल बाई एट आएगा। ये दोनों वैल्यू अगर आप याद रख लेते हो तो आप फिर फिक्स्ड एंड मोमेंट के जो फिक्स्ड एंड बीम है उसके भी वीएमडी के क्वेश्चन है वो कर पाओगे। तो यहाँ पर तो सिर्फ यही पूछा है, the moment will be calculated by the formula, तो मोमेंट इसका आएगा ये W L square by twelve से कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पे मिस्टेक है, डी नहीं होगा, ए ही होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में दिए हैं कि सपोर्ट रिएक्शन क्या होगा लेफ्ट हैंड सपोर्ट पर। अगर कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है, फोर मीटर उसका स्पैन है, ये है, ये फोर मीटर का स्पैन है और इसमें एक पॉइंट लोड लग रहा है ट्वेंटी किलो न्यूटन का वन मीटर की डिस्टेंस पर, वन मीटर है लेफ्ट हैंड सपोर्ट से, तो यहाँ पर लग रहा है ट्वेंटी किलो न्यूटन का। ये लेफ्ट हैंड सपोर्ट है, ये राइट हैंड सपोर्ट है और इसके अलावा एक यूडीएल लग रहा है टेन किलो न्यूटन पर मीटर का। हमसे पूछा गया है रिएक्शन लेफ्ट हैंड सपोर्ट पे, यहाँ का रिएक्शन पूछा है हमसे, तो हम राइट हैंड सपोर्ट के अबाउट मोमेंट है वो उसको जीरो के इक्वेट कर देंगे। Sigma M R is equal to zero, तो आर एल पर जो रिएक्शन है उसके कारण आएगा clockwise moment R L into four, point load के कारण आएगा anti clockwise twenty into three, ये डिस्टेंस थ्री मीटर होगी क्योंकि ये वन मीटर है, माइनस ट्वेंटी इंटू थ्री। इसके बाद यूडीएल के कारण भी यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट आएगा, तो minus ten into four total loading into two, तो आर एल यहाँ से आ जाएगा sixty plus eighty divided by four, one forty divided by four, thirty five आ जाएगा ऑप्शन डी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में पूछा है कि एक सिंपली सपोर्टेड बीम है जिसकी लेंथ एल है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लग रहा है इसमें, इसको यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड बोलना चाहिए था यहाँ पे। यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड तो वही हुआ ना कि सेम इंटेंसिटी है हर एक पॉइंट पर, जबकि इसमें इंटेंसिटी है वो इंक्रीजिंग है। Zero at right support and W at left left support, यहाँ पर ज़ीरो है और यहाँ पर डब्लू है, तो ये है लोडिंग इस टाइप से यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड है। इसको इसने ए बोला है, इसने इसको बी बोला है। शियर फोर्स पूछा है बी पर, तो बी पर शियर फोर्स क्या होतना होगा जितना बी पर रिएक्शन लग रहा है, तो हम रिएक्शन निकाल लेंगे बी पर। बी पर रिएक्शन निकालने के लिए हम ए के अबाउट मोमेंट को ज़ीरो इक्वेट कर देते हैं, तो आर बी है, इसके कारण एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट आ रहा है, ये ऐसे लग रहा है यहाँ पर, तो ए के अबाउट ये इसको ऐसे एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन देगा। आर बी इंटू ये टोटल डिस्टेंस है L, R B into L minus जो लोडिंग के कारण आ रहा है वो इस तरीके से लग रहा है, तो ये ऐसे इसको क्लॉकवाइज रोटेशन देगा, तो ये नेगेटिव, एंटी क्लॉकवाइज को नेगेटिव लेंगे, क्लॉकवाइज को पॉजिटिव लेंगे। टोटल लोडिंग क्या हो गई, लोडिंग डायग्राम का area half into base into height. इसका सेंटर कहाँ होगा, ए पॉइंट से एल बाई थ्री डिस्टेंस पर होगा इसका सेंटर, तो इंटू एल बाई थ्री कर दिया। इसको हम अब ज़ीरो के इक्वेट करेंगे तो यहाँ से आर बी आएगा W L square by six into L, तो डब्ल्यू एल बाई सिक्स आ जाएगा। जो बी पर रिएक्शन आ रहा है वही शियर फोर्स होगा, ए होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ में दिया है कि बेंडिंग मोमेंट डायग्राम है वो सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए इस टाइप से कैसे बनेगा। अगर बेंडिंग मोमेंट डायग्राम है उसमें इस तरीके से सडनली राइज या उसमें डिक्रीज हो रहा है, ऐसे हो रहा है, तो वो तभी होता है जब उस पर्टिकुलर पॉइंट पर कोई मोमेंट लग रहा हो। शियर फोर्स डायग्राम में ऐसा तब होता है जब किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर कोई रिएक्शन आ रहा हो या फिर कोई कंसंट्रेटेड लोड आ रहा हो। तो वाई पर इस तरीके से इंक्रीज हो रहा है, मतलब वाई पे जो ये जो मैग्नीट्यूड है इतना मोमेंट है यहाँ पर वाई पॉइंट पे एक्ट कर रहा है, तो यहाँ पर डी आएगा answer, moment applied at Y. Concentrated force हुआ तो ऐसा नहीं बनेगा BMD, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड में भी नहीं बनेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में दिया है कि शियर फोर्स डायग्राम एक बीम के लिए असेंडिंग और डिसेंडिंग स्ट्रेट लाइन है, तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम कैसा होगा। शियर फोर्स इक्वल होता है D M by D x के, एम इक्वल होता है एस एफ डी एक्स, ये डी एम इसके इक्वल होगा। तो मैं कह सकती हूँ बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो बेंडिंग मोमेंट है उसको मैं डिफ्रेंशिएट करूँ तो वो शियर फोर्स के इक्वल होगा, या शियर फोर्स को इंटीग्रेट करूँ तो वो बेंडिंग मोमेंट के इक्वल होगा। अब शियर फोर्स मेरा असेंडिंग डिसेंडिंग है, मतलब लीनियर है, एक्स के प्रोपोर्शनल है, तो इसको मैं इंटीग्रेट करूँगी तो एक्स स्क्वायर की टर्म आएगी। आप इस तरीके से भी कर सकते हो और आप ऐसे भी कर सकते हो कि अगर कोई पॉइंट लोड लग रहा है या कोई रिएक्शन आ रहा है तो उस केस में तो शियर फोर्स डायग्राम ऐसा बनता है। शियर फोर्स डायग्राम असेंडिंग और डिसेंडिंग कब बनता है? जब इस तरीके से यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड हो। इस केस में शियर फोर्स डायग्राम है वो कुछ ऐसे बनेगा। तो इस तरीके से अगर लोडिंग है, यूडीएल लग रहा है, तो यूडीएल के लिए बेंडिंग मोमेंट क्या होगा? W X square by two होता है अगर एक्स डिस्टेंस का यूडीएल है तो। तो पैराबोलिक होता है जहाँ पर शियर फोर्स डायग्राम लीनियर है वहाँ पर बेंडिंग मोमेंट डायग्राम पैराबोलिक होता है। तो यहाँ पर डी आएगा। सिक्स में दिए है कि एक कैंटिलीवर बीम है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड इस पे लोड लग रहा है, तो बेंडिंग मोमेंट का जो वेरिएशन है वो किस लॉ के अकॉर्डिंग होगा। तो ये कैंटिलीवर बीम है, ये यूडीएल लग रहा है, ये एक्स डिस्टेंस पर मैंने कोई सेक्शन ले लिया एक्स एक्स डैश। अब यहाँ पर मैं बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन लिखूंगी तो क्या आएगी, डब्ल्यू इंटू एक्स, ये तो टोटल लोड हो गया, मल्टीप्लाई बाई इसका सेंट्रोइड जहाँ पे होगा उससे डिस्टेंस, तो ये एक्स बाई टू आ गया। तो ये W X square by two आ रहा है बेंडिंग मोमेंट, तो पैराबोलिक है, बी आएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में दिए है कि कंटिन्यूअस बीम है वो स्टिफ होंगी या स्ट्रॉन्ग होंगी, कम स्ट्रॉन्ग होंगी compare to simply supported beam. तो ये तो कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है, इसमें अगर मैं एक रिएक्शन और लगा दूं, एक सपोर्ट और लगा दूं नीचे, तो उस केस में ये बनेगी, ये कंटिन्यूअस बीम बनेगी। ऐसी बीम जिसमें दो से ज़्यादा सपोर्ट्स हैं तो वो कंटिन्यूअस बीम है। अब इस दोनों बीम्स को, को अगर कंपेयर करें तो ये तो इस तरीके से डिफ्लेक्ट होगी, जबकि ये इस तरीके से डिफ्लेक्ट होगी। तो कम डिफ्लेक्शन आ रहा है कंटिन्यूअस बीम में, तो ये स्टिफ होगी और ये स्ट्रॉन्ग भी होगी, तो ए आएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में दिए है कि एक प्रिज्मेटिक बीम है जिसकी लेंथ एल है, फिक्स्ड है ये बोथ एंड्स पे, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लग रहा है, तो पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर है आइदर एंड से किस डिस्टेंस पर होगा। ऐसी कोई बीम है और यूडीएल इस पे एक्ट कर रहा है, यूडीएल एक्ट करता है अगर तो ये फिक्स्ड एंड मोमेंट होते हैं W L square by twelve, ये याद रखना है आपको। अब माना कि यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर कॉन्ट्राफ्लेक्सर आ रहा है, point of contraflexure. Point of contraflexure क्या होता है कि साइन चेंज करता है बेंडिंग मोमेंट अपना। जैसे ये पहले नेगेटिव था, अब पॉजिटिव हो गया है, तो ये वाला पॉइंट है, ये पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर है। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट है वो जीरो के इक्वल होगा। तो पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर निकालने के लिए मैं बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन लिखूंगी और उसको जीरो के इक्वेट कर दूंगी। यहाँ पर लोड लग रहा है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डब्लू का, डिस्टेंस है वो एल है, डिस्टेंस एल है तो यहाँ पर क्या होगा, टोटल लोड हो जाएगा W into L. Vertical equilibrium देखें तो रिएक्शंस में जाएगा वो लोड। अब रिएक्शंस में दोनों में हाफ हाफ जाएगा क्योंकि लोडिंग और स्ट्रक्चर हमारा है वो सिमेट्रिक है। तो यहाँ पर डब्लू एल बाई टू का लोडिंग ये रिएक्शन आ गया, यहाँ पर भी डब्लू एल बाई टू का रिएक्शन आ गया। अब बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन हो जाएगी minus W X square by two, ये आ रहा है इस यूडीएल के कारण। डब्लू एक्स टोटल डिस्टेंस हो गई, X by W X total load हो गया, एक्स बाई टू डिस्टेंस हो गई इसकी एक्स एक्स डैश सेक्शन से जो लोडिंग का सेंटर है उसकी, plus W L by two into X minus W L square by twelve, minus W L square by twelve. तो इसको हमें ज़ीरो के इक्वेट करना है, तो ये आ गया X square minus L X plus L square by six is equal to zero. X यहाँ से इक्वल आ गया L by two one plus minus one by root three. इसको सोल्व करोगे तो ये आएगा zero point two one one L. But problem क्या है कि आप इसको बिना कैलकुलेटर के सोल्व नहीं कर पाओगे। ये मेरी तो एडवाइस है कि आप स्टैंडर्ड केस है याद रख लो, नहीं तो आप फिर रूट थ्री की वैल्यू याद रखो और उससे कैसे सोल्व कर सकते हो उसको करो। अब दूसरे एंड से डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, L minus point two one one L, तो ये आ जाएगा equal point seven eight eight L के। तो यहाँ पर बी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में दिया है कि अगर शियर फोर्स डायग्राम पैराबोलिक है तो ये क्या इंडिकेट करता है। तो शियर फोर्स डायग्राम पैराबोलिक कब होगा, जब यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड है, पॉइंट लोड है अगर या रिएक्शन है तो कांस्टेंट होगा शियर फोर्स डायग्राम, इस तरीके से हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन बनेगा। मतलब ये अगर मेरी एक्स एक्सिस है तो शियर फोर्स डायग्राम है वो कुछ ऐसे बनेगा रेक्टेंगुलर। अगर यूडीएल एक्ट कर रहा है तो लीनियरली वेरिंग होगा, और अगर वेरिंग लोड है, यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड है, तो ये पैराबोलिक होगा। और आप इस तरीके से निकाल भी सकते हो। फॉर एग्जांपल हमने कैंटिलीवर का केस लिया है, इस तरीके से यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड लग रहा है, ये डब्लू है, ये एल है। मैंने अगर सेक्शन लिया है कोई एक्स एक्स डैश, यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर, तो उस पर लोडिंग वाला ये ऑर्डिनेट है, ये वाला ऑर्डिनेट निकालूँगी मैं पहले, तो ये इक्वल आ जाएगा W upon L into X. L distance पे डब्लू का इंक्रीज हो रहा है लेंथ में, तो वन मीटर की डिस्टेंस पे हो जाएगा डब्लू बाई एल, और एक्स पर हो जाएगा W by L into X. तो ये वाली मेरी ऑर्डिनेट आ गई है डब्लू एक्स है, इसकी वैल्यू इसके इक्वल होगी। अब मैं टोटल लोडिंग निकाल सकती हूँ एक्स एक्स डैश के जो इधर राइट हैंड साइड, वही शियर फोर्स होगा। तो टोटल लोडिंग क्या हो जाएगी, लोडिंग डायग्राम का एरिया, और वो इक्वल होगा half into base into height. तो बेस यहाँ पर हो गया एक्स, ये डिस्टेंस, और हाइट हो गई W upon L into X. तो एक्स स्क्वायर के प्रोपोर्शनल आ रहा है ये, तो यहाँ पर यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड डी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टी में दिए है कि बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का अगर क्या कौन सा शेप होगा अगर लोडिंग ऐसे है तो। तो आपको ये तो समझ आया होगा अभी तक कि अगर बेंडिंग मोमेंट डायग्राम में इस तरीके से सडन इंक्रीज या डिक्रीज आ रहा है, ऐसे स्ट्रेट लाइन आ रहा है, कहीं पर वर्टिकल लाइन आ रहा है, तो क्या होगा उस पर्टिकुलर पॉइंट पर मोमेंट एक्ट कर रहा है, ये हमें पता चलता है उससे। क्योंकि शियर फोर्स डायग्राम में भी आपने देखा होगा कि जब किसी पॉइंट पर रिएक्शन आता है या कोई कंसंट्रेटेड लोड आता है तो हमारा शियर फोर्स डायग्राम है वो चेंज हो जाता है एकदम से। जैसे ऐसे आ रहा था, ऐसे आ रहा था इधर से, और इस एक पर्टिकुलर पॉइंट पे लोडिंग आई तो ये इस तरीके से जाएगा। तो सेम यही होता है बेंडिंग मोमेंट डायग्राम में। उसमें इस तरीके का ये जो चेंज आप देख रहे हो कि एक वर्टिकल लाइन आ रही है, सडनली इंक्रीज हो रहा है या सडनली डिक्रीज हो रहा है इंस्टेंटेनियसली, तो ये तब होता है जब उस पर्टिकुलर पॉइंट पर कोई मोमेंट एक्ट कर रहा हो। इसमें तो इस पॉइंट पर कोई मोमेंट नहीं आ रहा है, तो ये तो पॉसिबल नहीं है, तीनों ही ये आंसर हो जाएगा। अगर शियर फोर्स की मैं बात करूं तो शियर फोर्स के केस में क्या होगा कि जो SFD बनेगा वो डब्लू पर इस तरीके से सडन राइज या सडन फॉल दिखाएगा।
लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। इसमें दिया है कि बेंडिंग मोमेंट है वो किसी particular certain portion of beam के लिए अगर कांस्टेंट है तो उस सेक्शन में शियर फोर्स क्या होगा। हमें पता है कि शियर फोर्स इक्वल होता है D M by D X. अब ये रिलेशन है तो सिंपल, पर कभी-कभी स्टूडेंट्स एग्जाम के प्रेशर में इसमें भी कंफ्यूज होते हैं कि D M by D X था, D S F by D X M के इक्वल था। तो ऐसे में आप यूनिट्स की हेल्प लें। एम होता है किलो न्यूटन मीटर, तो नीचे डी एक्स आ रहा है तो मीटर से डिवाइड करूंगी तो किलो न्यूटन आएगा। इट मीन्स मैं बेंडिंग मोमेंट को डिफ्रेंशिएट करूंगी तो वो शियर फोर्स के इक्वल आएगा। अब बेंडिंग मोमेंट अगर कांस्टेंट ही हो गया है तो कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन तो जीरो होता है, तो शियर फोर्स वहां पर जीरो हो जाएगा, ये आएगा आंसर। तो ये हमने थर्टी के आसपास क्वेश्चंस कर लिए हैं। अब आप अपने लेवल पे खुद से क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो और जहाँ कहीं भी प्रॉब्लम आ रही है आप telegram पे मैसेज करके मेरे से पूछ सकते हो, डिस्कस कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ। पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।